मैं चाहता हूं कि गुजराती भाशा में बोल पाता है इसलिए हिंदी में बात करूंगा सरल हिंदी होगी आसान होगी आपको समझ में आएगी ऐसा मेरा विश्वास है भारत देश के उपर एक बहुत बड़ा संकट का समय है इस समय विपत्ती है बहुत भेंकर और उसके कुछ हमारे सामने दिखने वाले दुष्परिणाम भी है ऐसे ही एक गंवीर विशह पर मैं आप से बात करने जा रहा हूं और वो विशह है वैलिव एडिट टैक्स मूल वर्देद कर एक नए तरह का कर हमारे देश में लागू हुआ है पिछले एक अपरेल दो हजार पांच से भारत देश के 22 राज्यों में ये कर का नया कानून लागू हुआ है महराश्च राज्य में भी हुआ है भारत में लगवक 30 राज्य हैं 30 राज्यों में से 8 राज्य ऐसे हैं जहां पर अभी तक ये कानुन लागू नहीं हुआ है और उस कानुन के लागू नहीं होने का कारण है महराश्च श्री ने जैसा कहा वहाँ के व्यापारियों में, वहाँ के उध्योग पतियों में, वहाँ के ग्राहकों में थोड़ी चेतना पैदा हुई है, थोड़े वो जग गए है और उनकी चेतना ने सरकार को मजबूर कर दिया है कि वहाँ अभी तक वैट नहीं है तो बारादेश के जिन आठ राजियों में वैट नहीं है अगर इनकी कुल जन संख्या को जोड़ दिया जाए तो वह 55 कोटी है 55 करोर है 55 करोर है भारत देश की कुल लोग संख्या 105 होती है सरकार के आपणों के अमसार उसमें से 55 करोर की जो लोग संख्या है 55 करोर की जो पॉपुलेशन है वहां वैट नहीं है अर्था आधे भारत देश में वैल्यू एड़िट टैक्स है यह जो वैल्यू एड़िट टैक्स हमारे देश में आया है इसके पीछे की जो मुख्य भूविका है वो मैं आपसे शुरू में कहूंगा और मेरा अभी का जो व्याख्यान होगा वो दो हिस्से में मैं एक तो मैक्रो एकॉनमिक एनलिसिस होती है मोटी मोटी बात है और एक माइक्रो एकॉनमिक एनलिसिस होती है व्याख्यान के बाद का हिस्सा माइक्रो एकॉनमिक होगा व्याख्यान के पहले का हिस्सा मैक्रो एकॉनमिक होगा और मैंने इस पर एक छोटा सा प्रेजेंटेश आपको दिखाने के लिए लाया है तो व्याख्यान का जो दूसका हिस्सा होगा उसमें मैं एक CD, Laptop और LCD प्रोजेक्टर के मांधियम से आपको कुछ मुख्य-मुख्य बातें आपके ध्यान में इठाने के कोशिश करूँगा। हमारे भारत देश में जहां ये वैलिवर्टिट टैक्स का कानून आया है उसके बारे में पांसाथ मिनट में कुछ मोटी-मोटी बाते बता दूँ अभी थोड़े दिन पहले हमारे देश की संसत में बजट प्रस्तुत हुआ फर्वरी के महिने में हमारे देश के मित्यमंतरी श्री चिदम पर हमने बजट प्रस्तुत किया दो ड़ाई गंटे का उनका बजट भाशन था मैं हर साल बजट भाशन बहुत ध्यान से सुनता हूं और सिर्फ सुनता ही नहीं हूं उसके पेपर समगाता हूं और उसको जानने समझने की कोशिश करता हूं क्योंकि बजट देश की फरिस्तिती क्या है वो माहिती भी बजट से मिलती है। इस बार का जब बजट भाशन में सुन रहा था तो हमारे देश के विद्ध मंत्री चिदंबरम ने बोलते बोलते बीच में कहा नाव वी आर एक डैट ट्रैप। बजट भाशन बोलते बोलते बीच में एक वाक्य बोल दिया जो बहुत सरलता से हमारे सांसों के कान से बुसके दूसरे से निकल गया जबकि वो निकलना नहीं चाहिए था उन्होंने बोल दिया नाव वी आर एक डैट ट्रैप अब हम कर्ज के दुस्चक्र में फस चुके हैं कर्ज का दुस्चक्र क्या होता है कि आपने कहीं से इतना जादा कर्ज ले लिया है कि अब उसको वापस देने की ताकत आपकी नहीं और उस कर्जे का व्याज भरने के लिए भी आपको कर्ज लेना पड़ रहा है इन दोनों को मिलाकर परिस्तिकी जो बनती है उसको डेट रख कहते हैं भारत की सरकार ने इतना जादा कर्ज ले लिया है कि उस कर्ज के मूल धन को वापस देने की ताकत अब नहीं बची है और उससे भी जादा खराब बात ये है कि उस कर्जे का व्याज भरने के लिए कर्ज लेना पड़ रहा है इस बात को कहते हैं इस बार के बजट में मैंने ये जानने की कोशिश की कि भारत सरकार में कितना कर्ज ले लिए तो हमारे भारत सरकार में क्या क्या आता है? भारत सरकार में केंदर की सरकार, 30 राजकी की राजसरकार और 30 राजकी के नीचे जो मिनुसिफल कौर्कुरेशन breaths की सरकार होती है। ये तीनों मिलाकर भारत सरकार उठी कि तो इस बार के बजट के आंखड़े बताते हैं और बजट के एक दिन पहले सरकार ने एक economic survey संसथ में पेश किया था अर्थिक survey क्षम उसके आंखड़े बताते हैं कि हमारे देश में तीन इस्तरपर केंद्र सरकार राज्य सरकार और मुनिसिपल कॉर्पोरेशन इन तीनों के इस तरवर कुल करजा 18 लाख करोड रुपए हो गया 18 लाख करोड 18 लाख कोटी अगर इसको आप कैल्कुलेटर में लिखेंगे तो फेल हो जाएगा क्योंकि कैल्कुलेटर में सिर्फ 12 लाख करोड रुपए के करजे का अर्थ होता है हर एक भारतवासी के ऊपर 18,000 रुपए का करजा ये तीन इस्तर पर है केंद्र सरकार, तीस राज्यों की राज्य सरकार और विनिसिपल कॉर्पुरेशन केंद्र सरकार के ऊपर लगवग 6 लाख करोड रुपए का करजा राज्य की जो तीस सरकारे हैं उनके ऊपर लगवग 17 लाख करोड रुपए का करजा ये लगवर इतना विदेशी करज हमारे ऊपर हो गया है अनेक अनेक संस्थाउं से यह करज हमने लिया है विश्व बैंक से लिया है अंतराश्टे मुद्रा कूश से लिया है एशियन डवलप्मेंट बैंक से लिया है अमरीका से लिया है जापान से लिया है जर्मनी से लिया है फ्रांस से लिया है स्वीडन से लिया है सुडसरलेंट से लिया है तमाम पाश्यमात देश अनारे देश जिनको हम कहते हैं, महराशोरी के शचंडों के बसार', सभी अनारे देशों से हमने ये करज ले लिया, अब संकट क्या है, हर साल इस करजे का ब्याज भरता है, सरकार के खजाने में पैसा नहीं, महराश्यराजी जिसमें आज हम बैठे हुए हैं, इस महराष्ट राज्य के ऊपर एक लाख कोड़ी रुपई से जादा का करज हो चुका है एक लाख करोर रुपई और महराष्ट सरकार का विद्यमंत्री श्री आरार पार्टे ये बात को बार बार कह चुका है कि हमारी जो आमंदनी होती है महराष्ट राज्य से मिलने वाला जो टेक्स है जो टोटन टेक्स है वेवन्यू रिसीट है वो हमारे खर्जे को पूरा नहीं कर सकता क्योंकि टेक्स से होने वाली जो आमंदनी है वो कर्जे के ब्याज में और करमचारियों की पगार में ही खर्ज हो जाते हैं महराश्य राजी के करमचारियों की एक साल की जो पगार है और महराश्य राजी के सरकार का एक साल का जो कर्ज का ब्याज है दोनों में उनकी आवक पूरी समाप्त हो जाती है तो विकास करने के लिए उनके पास एक रूपया भी नहीं है तो विकास के छोटे-छोटे काम करने के लिए भी उन्हें करज लेना परता है फिर उस करजे का व्याज भरना परता है फिर उस व्याज को भरने के लिए नया करज लेना परता है ऐसा एक दुश्चक्र हमारे देश में शुरू हुआ है इस दुश्चक्र की सबसे गंबीर बात है कि जिन से हमें करज लिया है अब हर एक शर्थ को मानने के लिए हमारी सरकार मजबूर है हमारे देश के वर्दमान प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमहन सिंग ने अभी बजट सत्र में एक दिन व्याख्यान देते हुए कहा संसत में लोग सभाम है कि जहां से हम कर्ज ले रहे हैं उनकी शर्थों को मानना हमारी उनको ना नहीं कह सकते हैं वो जो भी कहेंगे हमें वैसा ही करना पड़ेगा वो कहेंगे कि भारत का ये कानून बदल दो तो बदलना पड़ेगा वो कहेंगे भारत में नया टेक्स लगा दो तो लगाना पड़ेगा वो कहेंगे भारत के लोगों को जहद दे के मान डालो त एक बार नहीं दो बार कहा और हर बार उन्होंने कहा कि हमारे मजबूरी है हम क्या करें हमने जहां से करज लिया है उनकी हर बात माननी है अगर ऐसी इस्ति हमारे देश में है कि हमने करज लिया है तो उनकी हर बात माननी है तो जो करज देने वाले हैं उनकी बाते क्या है जो हम माननी हैं सबसे खराब बातें जो वो हमें कहते हैं मानने के लिए उन में से तीन बातें सबसे खराब वैसे तो सभी खराब लेकिन तीन सबसे जादा खराब जहां से हम करज लेते हैं वो सबसे पहले हम को ये कहते हैं कि आप अपनी करेंसी का कीमत गिराद हो हमारी करेंसी है रुपया और अंतर राश्कु ये करेंसी है डॉलर या यूरो डॉलर तो वो ये कहते हैं कि डॉलर और यूरो डॉलर की तुलना में आप रुपय की कीमत कम करते हैं ये वो सबसे पहले शर्त लगाते हैं अगर हम उनसे ये कहें कि हम ये नहीं करेंगे तो कहते हैं फिर कर्ज नहीं मिलेगा आपको और हमारी सरकार की हालत इतनी खराब है कि बिना कर्जे के बजट नहीं बना सकते बिना कर्जे के किसी को पगार नहीं दे सकते तो जैसे ही वो कर्ज लेते हैं तो पहली ही शर्ट मानते हैं कि रुपई की कीमत गिरादो मैं आपकी जानकारी के लिए एक छोटी सी माहिती देता हूँ जिस दिन भारत आजाद हुआ 15 अगस 1947 को उस दिन भारत महाराची कर्ज मुक्त देश था 15 अगस 1947 की तारीख में भारत देश पर एक पैसे का भी गर्ज नहीं था हमने सबसे पहली बार करजा लिया 1952 में जब हमारे देश में पंच वार्षे की योजना शुरू गोई दूसरा कर्ज लिया 1957 में तीसरा लिया 1962 में और 62 में डबल कर्ज लिया भारत जी हमने पहला तो लिया पंच वार्षे की योजना तीसरी पंच वार्षे की योजना के लिए और दूसरा लिया चीन से भारत पर जो हमला हो गया था उस चीनी हमले का सामना करने के लिए इसी तरह चौथी बार कर्ज लिया 1965 में पाकिस्तानी हमला हुआ और हमले से देश को बचाना है पांचवी बार कर्ज लिया उन्मी सो सरसट में जटी बार लिया उन्मी सो एकत्तर बहत्तर में और उस समय भी महराजी दो कर्ज लेने पड़े दबल लेना पड़ा एक तो पंचवारशी की उचना के लिए दूसरा बंगला देश बनाने के परिनाम बाद में बंगला देश मूंख में आया उसके बाद आगे कर्ज लिया 77 में फिर 82 में फिर 84 में फिर ऐसे करते करते कर्ज लेते गए 1991 तक हम जब कर्ज लेते थे तो उसका नियम यह था कि दो तीन साल चार साल में एक बार लेते थे उनीज सो एक्यानवे में हमारे देश में डॉक्टर मनम हुन सींग जब विद्य मंतरी बने तो इन्होंने एक नियम बना दिया कि भारत अब हर साल कर्ज लेगा। उनीस सो इक्यानवे के पहले हर दो तीन साल चार साल में या पाक साल में इबार करज लेंगे इक्यानवे के बाद इस देश में एक नियम आया उधारी करण गलती से उसको कह देते हैं उधारी करण वो उधारी करण नहीं है उधारी करण कि नियम बन गए हर साल हम कर्ज ले गे उनीच सो इक्यानवे के पहले महराजी इस देश में नियम था कि केंद्र सरकार बिदेशी कर्ज लेती थी और राज्य को बाटती थी जिसको जितनी जरूरत है 1991 में नियम बन गया कि अभी सीधे राज्य सरकार भी विदेशी कर्ज ले सकते हैं फिर 1996 में नियम बना इस देश में कि आप भारत का कोई भी Municipal Corporation सीधे विदेशी कर्ज ले सकता है फिर 2004 में पिछले साल महराजी एक नियम बना दिया है सरकार ने कि अब भारत की कोई भी ग्राम पंचायत सीधे विदेशी कर्ज ले सकती है पहले केंदर सरकार लेती थी फिर राज्य सरकार ने लेना शुरू किया फिर Municipal Corporation ने अब भारत की ग्राम पंचायते सीधे विदेशी कर्ज ले सकती है और इस साल ये दुरघटना हो गई हिंदुस्तान की सबसे पहली ग्राम पंचायत जिसने विदेशी कर्ज लिया है वो करनाटक राज्य में है और उस ग्राम पंचायत का नाम है पुट्टू उडूपी जिले में है उडुपी दक्षुर करनाठक का आखरी जिला है उसके बाद केरन राज शुरू हो जाता है तो उडुपी जिले की ग्राम पंचाइद कुत्तू उसने इस साल साथ करोड डॉलर विनेशी कर्ज लिया है उस ग्राम पंचाइद के सर्पंच से मुझे मिलने का सौभाग्य मिला अभी थोड़े दिन पर है क्योंकि मैं उस गाओं में व्याख्यान देने गया था मैंने सर्पंच को पुछा भाई ये साथ करोड डॉलर जो आपने कर्ज लिया है इसको वापस कैसे करें तो कहने लगा राजी भाई मैंने पूरी ग्राम पंचाइद को गिर्वी रख दिया मौर्गेज कर दिया माने ग्राम पंचाइद की सारी संपत्ति उसने गिर्वी रख के 60-40 डॉलर करज ले लिया वापस कैसे करेंगे वो कहता है ग्राम पच्चाइद की संपत्य बिख जाएगी इससे ज्यादा क्या होगा पूरी डाम पच्चाइद को पानी देना है पीने का पानी उसके लिए पाइप लाइन देनी फेरा ले मैं उसको कौछ कर जाएगा थाक सबतरो पानी कर दानी है पानी के लाने के लिए अगले साल फिर नया कशनका ये क्योंकि पानी आये तब जब कोई डैम हो, बंधारा हो, तालाब हो, जिसमें पानी इकटा हो, वो पानी पाइप्लाइन से गाउं में जाए, वहाँ कोई तालाब नहीं है, बांध नहीं है, डैम नहीं है, बंधारा नहीं है, तो पानी तो मिलने से रहा, तो अगले साल बांध बांदने के लिए नया कर्ज लेके इस सान पाइप्लाइं टालने के लिए कर्ज ले लिया है और उस मुत्तूर ग्राम पंचाइत में भारत के 6,32,000 ग्राम पंचाइतों के लिए रास्ता कुल दिया है अब सब कर्ज लेना शुरू है और हमारे वरतमान प्रधान मंतुरी का कि उनका एक फिलोसफी था उसको भारतियों ने कभी स्विकार नहीं किया वो फिलोसफी यही था रणम प्रत्वा ग्रतम विवेद यावत जिवेद सुपन जिवेद जब तक जीओ सुख से जीओ करजा लेके घीद लिए तो हमारे प्रदायन मंतुरी ने सब के लिए रास्ते खोल दिए है आप परिवार में है कुछ फुख कि छूट bomb कि सानों के लिए के लिए तुम आत्मत्या को कि क्योंकि जितना करज लोगे उतना भादाबना है प्याश बरना हैप्यसा डीएं तो आत्मत्या को तो हर सारी किसानों की आत्मत्याएं हो रही है छोटे-छोटे व्याबरी मर रहे हैं पस रहे हैं ये खर्जे का एक मकड़ जाल इंदुस्तान में शुरू कर दिया है जैसे अमरीका में होता है न कोई बच्चा जनम लेता है तो कर्ज में और मरता है तब भी जोट सबVideo अब इसमें समया क्या आती है कि कर दियना तो आताना मुश्किल है क्योंकि ब्याज बहना परता और ब्याज की कई सारी शर्त होती हैं वो तक्लिफ देता है तो उनकी शर्ट क्या होती हैं सबसे खराब शर्त होती है आप करजा जिस दिन लोगे कुसे दिन को कहें कि आपकी रूपई की कीमत गिरा हो इस Mc약 कीकी कोई भी समाचार पत्र निकाल कर आप बढ़ना क्योंकि उस जवाने में कुछ अकवार निकलते थे अकवार निकलता था हिंदुस्तान टैमज के मिगलता था टैमस टैम्स ओफ इंडिया एक निकलता था मुंबई समाचार मुंबई समाचार लोग आजा दी के पहले काफ़ा है आपके यहां कोई लाइब्रेवी में मुंबई समाचार की कॉपी मिल जाएगी 15 अगस 1947 की उसके फ्रेंट पेज पर रुपए और डॉलर का एक्शेंज रेट लिखा हुआ है राइट हैंड में कोई पर है उसकी कटिंग मेरे हाथ में मेरे फाइल में एक रुपया एक डॉलर बराबर है एक रुपया एक स्टर्लिंग पाउंड बराबर है इस्टर्लिंग पाउंड माने ब्रिटिंग की करंसी एक रुपया और एक फ्रेंड फ्रांस की करंसी वो बराबर एक रुपया और एक डिउश मार्ड जर्मनी की करंसी वो पराबर है दुनिया में उस समय जितने भी बड़े देश माने जाते हैं उनका एक करंसी और हमारा एक करंसी पराबर है कारण क्या है कि वो दिन तक भारत कर्ज उमुक्त देश है वो दिन तक हम कर्ज देने वाले पंद्रेगस तुपी सो सेतालीज को भारत साहुकार था और भारत का कर्जा इंग्लेंड के ऊपर था 1732 कोटी स्टर्लिंग पाउंड हमारा कर्ज इंग्लेंड के ऊपर था जो हमने उनको दिया था ah 1949 में दूसरा विशुद लड़ने के लिए क्योंकि इंग्लेंड के पास दूसरा विशुद लड़ने के लिए पैसा नहीं था और हिटलर हमको मारने को तैयार बैठा तो हिटलर से इंग्लैंड को बचाने के लिए भारत के नागरिकों ने इंग्लैंड को मदद किया था और इंग्लैंड ने हमको वाइदा किया था कि अगर भारत हमारी मदद करेगा दूसरे बिशुद्म है तो हम भारत को आज़ाद करेंगे जल्दी से उस मदद के रूप में हमने 1732 इस्टर्गलिंग पाउंड उनको दिया था उन्होंने वाइदा किया कि जब भारत को आज़ाद करेंगे तो वापस देंगे लेकिन वो आज तक हमने कभी कि जवारलाल नहरू को कहा कि हमने पैसा दिया था इंग्लैंड को वापस ले लो तो नहरू जी ने का छोड़ दो को पंच वारषी की और च्रक एंग्लिवा को चलाने के लिए विदेशी करज लेने किया वशकता नहीं पड़ती मुसी पैसे से हम देश का विकास कर सक the next है वो हमने छोड़ दिया और हमने नया करज लेना शुरू किया और जब से करज लेना शुरू किया उसी दिन से भारत के रुपए की कीमत कम होना शुरू हुआ और कम होते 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 आज लगवग 44 रुपया डॉलर के असपास आ गया मतलब क्या हुआ? मतलब सीधा सा ये हुआ कि हमारे देश के रुपए की कीमत 4,400 प्रतिशत कम हो गई 4,400 प्रतिशत रुपए की कीमत गिर गई 44 गुनी रुपए की कीमत कम हो गई जब रुपए की कीमत कम हुई तो डॉलर की कीमत बढ़ी इसका नुकसान क्या हो रहा है इसका नुकसान यह हो रहा है कि हम जो दुनिया के वाजारों को बेच रहे हैं वो सस्ता विक रहा है और हम जो दूसरे वाजारों से खरीद रहे हैं वो महला पड़ा है हम जो बेचते हैं एक्सपोर्ट जिसे हम कहते हैं निर्यात जिसे हम कहते हैं वो बहुत सस्ता जाता है जैसे हम हीरे जवारात निर्यात करते हैं सोने चानी हीरे जवारात का सबसे जादे निर्यात इस देश से होता है अमारजी इस देश के लोग बड़ी मेहनद से हीरे की घिसाई करते हैं और वो हीरा दुनिया के बाजार में हर साल 45,000 करोड रुपय का बिखता है एक दिन मैंने उसका हिसाब निकाला कि 45,000 कोटी रुपय का जो हीरा हम दुनिया के बाजार को बेचते हैं ये कब जब 44 रुपया एक डॉलर है तब मांगो एक डॉलर एक रुपया होता तो तो जितना हीरा हम बेच रहे हैं इतना ही हीरा बेच कर हमको कम से कम धाई लाख कोटी रुपय मिलता कम से कम आज मिल रहा है मातर 45,000 कोटी रुपय मिलना चाहिए हमको धाई लाख कोटी रुपय दो लाख पचास हजार कोटी रुपय हमें मिलना चाहिए और अगर कुल निर्यात की बात करें हीरे, जमाराथ, सोना, चांदी, चाए, कॉफी, पान और हमारे देश का बहुत अच्छे अच्छे किसम के फल बहुत अच्छे अच्छी सबजियां, बास्मती, चाबल जो कुछ भी हम दूसरे देश को मिर्यात करते हैं ड्राइब फ्रूट्स, काजू, किश्मिश, बदाम, मुनका, मखाने ये सब कुछ जो एक्सपोर्ट करते हैं ये एक साल का लगबग पचास अरब डॉलर है अगर रुपिया डॉलर बराबर होता तो यही मिर्यात लगबग पच्छी सो अरब डॉलर का होता और पच्छी सो अरब डॉलर का अगर मिर्यात हम करते हर साल तो हिंदुस्तान दस साल में सोने की चड़िया हो जाता भारत की एक-एक गाउं की सड़क सोने से बन जाती एक-एक मंदिर इस देश में सोने चांदी का हो जाता लेकिन ऐसा नहीं है कारण क्या है रुपई की कीमत गिरी है डॉलर की कीमत बढ़ी है तो जो कुछ हम बेच रहे हैं वो कौड़ी के भाव में जाता है एक और छोटा सा उधारी देता हूँ भारत देश का सबसे ज़्यादा जो निर्यात होता है हीरे जमारत सोने चाली के बाद दूसरे नंबर पर वो है कच्चा माल रॉम इठीरिया लोहा बनाने का कच्चा माल हम बेचते हैं मैगनीज और हम एक्सपोड करते हैं आईरन और एक्सपोड करते हैं 1956 में महाराजजी साथ रुपए किलो हम आईरन और एक्सपोड करते हैं 1990 एक किलो कच्चा लोहा साथ रुपए में बेचते थे आज वही लोहा पंद्रे पैसे में मिटता है जो लोहा हम साथ रुपए किलो में बेचते थे दुनिया के बाजार में कच्चा लोहा वही लोहा अब हम 15 पैसे किलो में बेच रहे हैं मने हर एक किलो लोहे के निर्याद पर 6 रुपए 85 पैसे काहानी हो रहा है और हर दिन 2 करोड टन कच्छा लोहा इस बेच से बिच रहा है एक तन में 1000 किलो होता है दो कोटी में 1000 का गुणा करो और उसमें 6 रुपए 85 पैसे का और गुणा करो हर दिन इतने 1000 करोड रुपए का नुकसान लोहे के निर्याद में इसी तरह मैगनी दोर एक्सपोर्ट करते हैं इसी तरह हम कॉपर का ओर एक्सपोर्ट करते हैं सिले सिलाए कपड़े खादी के कपड़े कॉटन के वस्त में यह सब जो हम कुछ बाहर बेचते हैं यह सब में हमको भैंकर आनी होती है क्योंकि डालर बहुत मझ्वूथ है क्या उद्धा कमजोर है các everything we have हमने करज ले रखा है डालर में जिस करेंसी में आप करज लेंगे उसके कीमत बढ़ेगी और आपकी करेंसी की कीमत के देगी इसका एक दूसरा दुष्प्रवाब और होता है महारा जी हम जब दूसरे देशों से कुछ खरीदते हैं डीजल काट्रोल केरोसेन लपीजी सियंगी के लिए कच्छा तेल खरीदते हैं वो महगा हो जाता है कि यूब देन अग्या इस तरह के दुस्ट्ट किहरते और की इसमनगा एक हुआ अब लगाया कि डीजल, पैट्रोल, कैरॉसीन, एलबी जी, जो कुछ हम खरीटते हैं आज, 45 रुपाइ लीटर हम पैट्रोल खरीटते हैं, 30 रुपाइ लीटर डीजल खरीटते हैं, 300-37-300 रुपाइ का एलबी जी गैस का सिरिंडर खरीटते हैं, ये कब जब एक डॉलर एक रूपया है तब मालो एक डॉलर एक रूपया होता तो भारत में कर्ज नहीं लिया होता एक रूपया एक डॉलर होता तो तो पेट्रोल की कीमत एक रूपय लीटर एक रुपए पाच साथ पैसे लीटर पेट्रोल हमें मिलता हूँ डीदल की कीवन 40-40 पैसे लीटर रसोई गैस का सिलिंडर 15 रुपए पंद्रे यपीस रुपए दिल्ली से अमरीका जाना और अमरीका से वापस दिल्ली आना साड़े चार सो रुपए मुंपई से दिल्ली जाना दिल्ली से मुंपई वापस आना एसी स्लीपर क्लास मुश्किल से 22-23 रुपए में हर चीज इस देश में आज जिस कीमत पर मिल रही है उससे 46 गुनी सस्की हो जाती सीदे सीदे अगर रुप्या डॉलर बराबर होता है जब भारत कर्ज उमुत होता कर्ज नहीं लिया होता अर्था जिन नेताओं ने कर्ज लेकर इस देश को दुष्चक्र में पसाया है इश्वर उनकी आत्मा को कभी शांती प्रतान न करे ऐसी मेरी इश्वर से प्रत्रा है हमारे देश में कहते है वर्ने वाले की आत्मा को शांती मिले मैं कहता हूं कि जिन नेताओंने कर्ज लेकर इस देश को कर्ज के दुष्चक्र में प्रत्रा जिंदगी भर उनकी आत्मा भटकती रहे उनको कोई योनी न मिले क्योंकि जितना बड़ा पाप कर्म वो करके चले गए अब उसका दुश्परिणाम हमारी आने वाली बीसियों प्यूडियों को भुगतना पड़ेगा कि अब दुश्परिणाम क्या भुगतना पड़ रहा है हम तो फसके कर्जे के चक्तर में हमने कभी कर्ज मांगा नहीं कर्ज सरकार में लिया नागरिकों को उसका भुगतान करता है कैसे कर्ज तो सरकार लेती है कर्ज का व्याज घरने के लिए और टेक्स आपके ऊपर लगात जाता है जहां सबसे ज्यादा टेक्स है कि इस देश में टेक्स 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 इतने ज्यादा है कि आपका दिमाद भूम जाए अगर मैं आपको सरल शब्दों में समझाना शुरू कर दूं कि आप कितना टेक्स भलते हैं सरकार को आप हिंदुस्तान की सरकार को तीन शुरूर हो गया इस देश के तो आप जो टेक्स भरते हैं वो दो तरह के एक तो प्रत्यक्षकर के रूप में डाइरेक्स और एक तो इंडारेक्स अप्रत्यक्षकर के रूप में प्रत्यक्षकर क्या होता है income tax, जो आप भरते हैं और income tax का, एक भाई है a corporate tax, जो आप company के रूम में भरते हैं, ये दोनों जो है ना वो प्रत्यक्ष का है, direct tax है, इनको छोड़कर जितने भी tax आप भरते हैं, वो सब ही kind direct tax हैं, जैすे central exercise, state exercise, CST, SST, को खतम करकि या बेट आया है विनुसीपल कॉल्पबपुरेशन का टेक्स बहते हैं एक्जेक्ष देते हैं एक्जिजच्व Evet a- आप वो सबी इंडाइरेक्ट हैं, दो टैक्स डाइरेक्ट हैं, इंकम टैक्स और कॉर्पॉरेट टैक्स. यह टैक्स के रूप में आप जितना पैसा देते हैं भारत सरकार को, उसका मैंने इस साल के बजट में से हिसाब निकाला. हर साल महरत जी भारत के लोग आज की तारीक में 7 láँ 50,000 कोटी रुपए टैक्स हर साल, भारत के लोग, 7,000,000 कोटी रुपए, केत्र को, राज्य को और प्योर्पोरेशन को, Cynoise कर्प्र, कैसे रहेँ हैं मैं आपको सरल सरल शब्दों में समझाता हूं. आप एक लीटर पेटरोल करीदते हैं 45 रूप評 का आथा है आपको वादू में एक लीटर पेटरोल मात्र बारे रूपay का बनता है आज की तारीम एक लिटर ऑटलोर को भारत देश में जो कंपनी बनाती है भारत पट्रोलियाम, हिंदुस्तान पट्रोलियाम, इंटियन ओए कर्पुरेशन उनकी बैलेंस शीट के अनुसार एक लिटर ऑटलोर बनाने में जादा से जादा वारampa कर्च होता है साथ रुपए खर्च होता है कच्चा तेल खरीदे में एक लीटर पांच रुपए खर्च होता है एक लीटर कच्चे तेल को एक लीटर पेट्रोल बना गया लगवक बारे रुपए लीटर में पेट्रोल बनता है अब उस पर 33 रुपए भाराजी टैक्स लगता है 12 रुपए लीटर में जो पेट्रोल उत्पादन होता है उस पर 33 रुपए टेक्स का लगता है कहां से शुरू होता है Central Excise Duty फिर CST फिर राज्जी के उपर लगने वाले तमाम कर फिर बहुत तरह के दूसरे इंडारिक टेक्स टोटल टेक्स 33 रुपए बैठता है उत्पादन खर्चा 12 रुपए बैठता है अर्थाथ पेट्रोल के खर्चे से ज़्यादा पेट्रोल का टेक्स आपने एक लीटर पेट्रोल खरीदा 33 रुपए सरकार के खजाने में जमा कर दिया टेक्स के रूप में दो ल्टर पैटरूल खरीद करिदा चैसर मुपा किया एक और एक लीटर पर 30 रुपः डैक्स देते हैं तो पांच सो कोटी में 33 का गुणा कर दिजे लगवग 15 000 कोटी-रुपः का टेक्स हर दिं आप देते हैं पैट्रॉल खडीक इसी तरह डीजल का उत्पादन खर्च दस रुपई लीटर है और उसका टैक्स 20 रुपई लीटर है डीजल के उत्पादन खर्च से दो गुना उस पर टैक्स है भारत के किसान तीन सो कोटी लीटर डीजन हर दिन खरीदते हैं और हर दिन छे हजार कोटी रुपई टैक्स का देते हैं इसी तरह से आप कुछ भी खरीदें आप मानने जब मुंबरी में अपना घर बनाए घर बनाने के लिए आपको सीमेंट लगेगा सीमेंट का एक पैकेट बजार से 130 रुपई में आप जब खरीदते हैं तो उसमें 65 रुपई टैक्स जाता है एक पैकेट सीमेंट का बनाने का करचा मात् refers 65 रुपई ही आता है 65 रुपई उसमें टैक्स जाता है डायरेक्ट और इंडाइट अगर मानलीजे 10 लाक रूपय का आपने घर बनाएं और दो लाक रूपय का सीमेंट उसमें खर्च किया तो एक लाक रूपय आपने सीधे सरकार के खजाने में टेक्स का दे लिया लोहा आप खरीदते हैं लोहा लगाते हैं घर में 27 से 30 रुपई किलो का लोहा मिलता है 12 से 15 रुपई किलो का लोहा बनता है उस पर लगवग उतना ही टैक्स आप देते हैं फिर आप इट खरीदते हैं ब्रिक्स चार रुपई की अगर एक इट है तो दो रुपई टैक्स में जाता है दो रुपए उसका उत्पादन कर्चा है फिर इंट के साथ बालू लगती है बालू तो महाराजी भुकट की आती है उस पे भी टैक्स लगता है इस देश फिर आद उसके बाद घर बन गया तो उसके बाद बिजली के तार दालते हैं बिजली के तारों पर टैक्स है बिजली के स्विच पर टैक्स है बल्क खरीदा ट्यू बलाइट खरीदा उस पर टैक्स है बातरूम बनाया उसमें जो कुछ लगा उसमें टैक्स है रसोई गर बना हो ज़रकार को टैक्स वर रहा ह। और गहरवाधा तक आप में ठैक्स लिया अब घर बंद गया उसके वाद जिंदगी भर हाउस टैक्स अलग से देना ऑप को जिन्दगी अगरमी कर बूरight के हिसाब और उस घर के नीचे सड़क पर चलना है तो उसका टैक्स अलग से देना है जिस दिन आप गाड़ी खरीदे के उस दिन एड़ांस में सरकार पूरा टैक्स आप से ले लेती है अब वो रोड़ टैक्स के नाम पर आप दे देते हैं फिर वही गाड़ी को जब सड़क पर लेकर जाते हैं तो टोल टैक्स अलग से भरना पड़ते हैं और वो टोल टैक्स का तो इतना बुरा हल है महाराज जी मुंबई से अगर पूना चले जाए एक्सप्रेस हाईवे से तो एक सो चालीस रुपए टोल टैक्स एक सो चालीस रुपए जाना एक सो चालीस रुपए आना जितना डीजल खर्चा नहीं होता उससे ज्यादा उस पर टैक्स लग जाते हैं रोड टैक्स दिया फिर टोल टैक्स की क्या ज़रूरत है टोल टैक्स अ पर है और में अब करने आब हर सुर्गार के नेताओं 548 में दोतल चाहत हथा लोग राम मों हम थो हर साथ साथ लाग कोट एक पर्गहत एंखा और तुम हमको बीज नहीं दे सकते, बिज़ी नहीं दे सकते, पानी नहीं दे सकते, रहने को घर नहीं दे सकते, चलने को सड़क नहीं दे सकते, खाने को रोटी नहीं दे सकते, ऐसे हाल इस देश को एक सो पांच करोड की प्रजा में, चवालीस करोड की प्रजा ऐसी है महारा नहीं है मारण जी 20 करोड परिवार इस देश में रहते हैं जिन में से 14 करोड परिवारों की माताओं बहनों को बैठने के लिए संदास की विवस्ता नहीं है में से 14 करोड परिवारों की माताओं बहनों सकर बैठना परता है कि शाड़े पीन लाख गाउं के लिए इस देश में जहां रोज पीने का पानी नहीं मिलता है पीने का पानी शता हमें एक दिन या शता हमें दो दिन अधिक से अधिक बिलता है और कई गाउं तो ऐसे हैं जहां पीने का पाणी लेने के लिए दस मील पैदल जाना पड़ता है तब एक माट्रा पीने का पाणी बिलता है कई परिवारों की माताओं को सबेरे तीन बजे पाणी लेने जाना छे बज़े तक पाणी लेके आना खाना बना के फिर आठ नौ बजे पानी लेने जाना दुपेर दो बजे तक पानी लाना फिर शाम का खाना बनाना फिर पानी लेने जाना फिर भापसाना जिंदगी उनकी पानी लानी में ही बीच जाती है और मैंने अभी थोड़े दिन पहले भारत सरकार के एक कानू कुंत्री को पत्र भेजा था और उनको मैंने पूछा था कि भारत में सबसे ज़्यादा जो मुकत्मे होते हैं किस बात पर होते हैं तो उन्हें का पानी के जगड़े में सबसे जादा मुकटमे इस देश stabilize नलके सामने सबका पाल्टी लगा हुआ है पहले मुझे लेना कि पहले तूमे लेना इसी में जगड़ा होता है और इसी में उन्हलय tast कि मने जिंड़घी की सबसे बुनियादी जब वेने का पानी सांस लेने को हवा वहारे देश की सरकार हमारे लाखों गाउं को नहीं दे पा रही है इनको साड़े-साठ लाग करोर रुपई टैक्स लेने का अधिकार क्या यह वाद जब मैं उसे कहता हूं नेताओं कि मुण से कोई बात नहीं निकलती है जवाब कि मैं कहता है उनको कि भाईयों तुम्हारी उस दिन तक जह जह कार है जिस दिन इस देश की जिस दिन तक इस देश की प्रजा सो रही है जिस दिन उसको मालूम हो गया कि साड़े साथ लाग बोटी रुपए वो टैक्स बरते हैं और उसके बाद पीने का पानी नहीं मिलता चल इस प्रजा तुमको सड़क पे खड़ा नहीं रहने देए ऐसे हमारे देश में हराम खोरी का शाशन आया है आजादी के पहले जितनी हराम खोरी होती थी आजादी के बाद उससे कई उनी जादा हो गई है अंग्रेज जितना टैक्स कभी नहीं ले पाई इस देश से उससे ज्यादा टैक्स अब इस सरकार में लेना शुरू किया है और इतना टैक्स लेने पर भी दिल नहीं भरता उसका मैं भारत देश की सरकार की तुलना एक दारू पीने वाले पती के साथ करता हूं एक शरावी पती होता है वो रोग अपनी बीवी के पास आता है और कहता है कल स घन से दारू नहीं पिएंगा आज पैसा दे ते पीने के बीवी सोचती है कल सुघ जाएगा चेलो आज देदो बीवी से लेके जाता कल से दारू नहीं पिऊँगा आज और दे फिर उसका कभी आता है भारत सरकार की है दारू बाजपती पे जैसे जो भारत के ना explainsकोusta कराक लेकिन वो कभी हटता ने, आप बहुत सारे व्यापारी बंदों को में एक पुरानी बात याद दिलाता हूं, 1969 और साथ में जब सेल्स टेक्स आया इस देश में, तो केंबर सरकार में वाइदा किया आदेश के लोगों से, और वो वाइदा प्रधान मंत्री का वाइदा था, कोई साधरन व्यक्ति का वाइदा नहीं था, कि जैसे ही सेल्स टेक्स आएगा, हम सीएस्टी हटा देंगे, सेंट्रल सेल्स टेक्स हटा देंगे, परिणाब क्या हुआ सेल्स टेक्स भी आया 45 साल रहा लेकिन सीएस्टी भी रहा उसको आज तक हटाए लिए मने इतने जूटकोर प्रधानमंत्री इस देश में हुए है कि संसत में वाइदा करें लोगों से वाइदा करें फिर टेक्स कानून वापस में मने सरकार की हालत है नए नए टेक्स लगाना नए टेक्स लगाना टेक्स एक भी वापस नहीं लेना और टेक्स ज़्यादा से ज़्यादा जब लगता है किसी देश में उसका एक ही दुश्परिणाम होता है जिस समाज पर ज़्यादा से ज़्यादा टेक्स होता है वो समाज क कि जिव में नहीं रहें कि टाइक्स के रुप में सरकार के ठाति के और ऐसे जाती घम से हो हमारे लिए लिए इसा पैसे से नकालब धरम्शानाय बनाती है नगाभी पानी की विवस्था करतीय है दर भारत के घरीब लोगjem के कोई मदद करती है वो टेक्स का पैसा जो हम देते जाते हैं देते जाते हैं उसका सबसे जादा खर्चा कहां होदा है विदेशी कर्जे का ब्याज घरने में और हिंदुस्तान के राश्रपती से लेकर और जो चाहतुत्त क्लास गरमचारी है कारबून उसकी पदार भर है हमारे भारत देश में ब्याज का घर्च इतना ज्यादा हो गया हर साल डेड़ से पॉने दो डाक कोटी रुपए का हम ब्याज भरते ऊपर से राश्रुपती से लेकर और नीचे चतुरत क्लास करमचारी तक को पगार का जो खर्चा है आप सुनेंगे तो पागल हो जाएंग भारत के राश्रुपती का एक साल का करचा पच्च्छी स्कोटी रुपए mythology जब ही राश्रुपती बैचलर है असाने ब्रह्मचारिये अकेला है ंबी नहीं है-बच्चे नहीं हैं-तो पच्छी स्कोटी रुपए साल का करचा है जो कभी लालू-यादम देश का आप जानते हैं लालू यादव बैचलर नहीं है और उसके घर में पूरी क्रिकट टीव ग्यारे लोग हैं पती पत्नी दो और नौ बच्चे राबडी देवी भला हो उसका नौ बच्चे हैं दो पत्नी हैं और साली साले अगर सम्मिला दिये जाएं तो पूरा कुन्वा छपन लोग हैं महारत जी उस परिवाद ये कभी अगर राश्रुपती बनके पहुँच गया गलती से क्योंकि रेल मंत्री तक तो हो गया है राश् सकता है जो आदमी इस देश में दुकान नहीं चला सकता वो इस देश में वानेचमंतरी हो सकता है जिसको फाइनेंस का ABCD नहीं मालुब वो वित्तमंत्री हो सकता है और जिसको सिख्षा का ABCD नहीं मालूम वो सिख्षा मंत्री हो सकता है और जिसको कुछ नहीं मालूम वो प्रदाकंत्री हो सकता है हवार देश का बिचित्रणी अध्यानी व्यक्ति ग्यानी पर साशन करें वह समाज की सबसे बड़ी विड़म बना है जब अध्यानी व्यानियों पर साशन करेंगे देश ऐसे ही चलेगा जैसे चलता है आज तो दुरुबाग है कि भारत के राश्रुपती बैचलर है अगर जो कभी शादी शुदा व्यक्ति राश्रुपती हुआ तो ये 25 कोटी का खर्चा कहां जाएगा उपराश्रुपती का स साल का खर्चा 20 कोटी है उप्रदाश मंत्री का अठारे कोटी है पूरे मंत्री मंदल का साल का कर्चा साले 300 करोड है 28 अब तो 30 राज्य है हरेक मुख्य मंत्री और उसके साथ मंत्रियों का खर्चा एक दिन मैंने पूरा जोड़ा 77,000 कोटी हो गए इस देश की सीमा की लेताओं के खर्चे से कम है हमारे देश की सीमा की रक्षा करने वाले जो सैनिक है आर्मी में काम करते हैं उनका एक साल का खर्चा भारत के व्रश्टाचारी लेताओं के खर्चे से कम है यह स्थिती इस देश तो यह जो सारे खर्चे होते हैं वो आपके टैक्स के पैसे से ह होते हैं फिर इसके उपर ब्रश्टाचार अलग होता है महराजी ये तो पगार का खर्चा है उपर से ब्रश्टाचार के बारे में अब सरकार का ही एक कमिशन कहता है मैं नहीं कहता है सेंट्रल विजिलेंस कमिशन बोलता है कि हर साल भारत में 80-85,000 रुपय का घोटाला होता है हर साल हर साल इससे कम नहीं होता है और अगर कभी-कभी कोई-कोई साल तो विचित्र निकलाता है जिस दिन गोटाला और महागोटाला जैसे पिछले साल एक गोटाला हुआ अब्दुलकरीम तेल की गोटाला 35,000 कोटी का गोटाला एक ही आदमी कर दिया एक जमाने में ओफोर्स गोटाला हुआ था महाराज जी 170 कोटी रुपई का आज 35,000 कोटी का करीब तेहली गोटाला हुचुआ तो ये गोटालों में 85,000 कोटी अलग खर्च होता है पगार में 77,000 कोटी खर्च होता है देड़ पौने 2,00,000 कोटी ब्याज में जाता है इतना ही ऐस हमारे देश की नेताओं के उपर कर्च होता है फिर इसके बाद हमारे देश की आर्मी एरफोर्स, नेवल प्र के उपर कुल कर्चा होता है तो सरकार की पूरी आवंधनी इसी में चली जाती है फिर resident का च्योटा सभी काम करते हैं तो निया कर्ज लेते हैं और पिर कर्ज करज के चक्कर कोई अब मुट मुश्र पर आता हूं यह तो हूई भूमिका आप जो कर्ज देने वाले देश वह हम पर नहीं नहीं शर्ते लगाते जाते एक शर्त लगा दिया रुपई की कीमत गिराओ अब दूसरी शर्त लगा दिया गेट करार साइन करो विश्व यापार समझोगे को मानो तुमारे हित के विरुद्ध है तो भी मानो और हमारी सरकार में इसी करजे के चकर में 1994 के साल में 15 दिसंबर को एक गेट करार साइन कर दिया विश्व यापार साइन कर दिया उसकी शर्ते हैं लगवग दो हजार है कि गेट करार में डव्लूटीओ एलिमेंट में दो हजार शर्ते हैं लीड़ा से थोड़ी जड़ा हैं। और और उन दो हजार शर्तों के लिए मठाइश अध्याय उसमें बने हुए हैं इस खापरे ए कुछ उसमें अठतर शर्तें ऐसे 28 अभ्याये हैं कुल 2000 शर्तें उनी में से महराजी एक शर्त है और वो शर्त ये है कि गैट करार साहिन करने वाले देशों में जो जो टैक्स का structure होगा बहुतानुश बहुतानुश माले जादा से जादा देशों में जो टैक्स का structure होगा वही दूसरे देशों को भी लागू करना पढ़ेगा यह उसमें एक शर्त है अब देखिए गेट करार सही किये हुए देश हैं लगवग 113 124 एक और भी है 114 124 देशो में जो जादा से जादा देशों में टैक्स का structure होगा वही भारत को भी लागू पढ़ेगा तो यह जो देशों में गेट करार सही किया है उसमें से एक देश को छोड़कर एक देश मनें अमरीका अमरीका को छोड़कर सभी देशों में वैल्यू एडिट टैक्स है तो भारत को भी यही टेक्स लागू करना पड़ेगा यह है उसकी शर्थ अब गेट करार सही हमने किया 15 दिसंबर 94 को उसके लागू होने की तारीक एक जन्मरी 2005 और भारत सरकार ने गोश्रा किया कि एक अपरल 2005 से हम वैट को लाएंगे मने गेट करार की शर्थ को पालन करने के लिए भारत सरकार एक नया कानून लाई है जिसका नाम है वैल्यू एडिक टेक्स का कानून बनाने के लिए हमारी सरकार में एक समीती के इस्थापना किया उस समीती का द्यक्ष बनाया असीम दास भुपता पश्यम बंगार के भारत की प्रजाने कभी मांग नहीं किया कि हमारे उपर वैट लाओ भारत के व्यापारी और उद्योगपतियों ने कभी मांग नहीं किया कि हमारे उपर वैट लाओ भारत की प्रजान मांग करती नहीं है व्यापारी उद्योगपती मांग करते नहीं है तो पिर आप लाते किस के लिए हैं तो घ्रनलगा हम डव्लू टियों की कंडिशन पूरी करने के लिए बैट लाएं तो यह डव्लू टियों की कंडिशन में बैट है इसलिए सरकार लाई है अब मैंने एक बार असीमदास गुप्ता को एक पलट प्रश्ण किया जिसका आज तक उत्तर नहीं दिय कि ठीक है डव्लू टियोंगी कंडिशन है तो भारत को बैट लाने अमरिका को क्यों नहीं है अमरीका ने भी डव्लू किया अमरीका भी शबयापर संध्रद संग्धों का सदस्य है तो अमरीका तो बैट लाता नहीं है कि आप कियो बैट ला रहे इसका आज कर उत्तर में कि ए मैंने इसका उत्तर जानने की कोशिश की कि अमरीका नाब के देश ने वैट क्यों नहीं लाया आज क्योंकि अमरीका तो बहुत प्रोग्रेسिब देश है बहुत modern देश है, बहुत आधुनिक देश है, बहुत प्रगतिशील देश है, बहुत तेजी से तरक्की पसंद देश है, अगर इतना तरक्की पसंद देश है, इतना प्रगतिशील है, इतना तेजी से आगे बढ़ने वाला है, तो वो value-added tax क्यों नहीं लाया आपने देश में अभी कारण क्या है अमरीका में दो राज्किय पक्ष है एक रिपम्लिकन एक दमक है दोनों राज्किय पक्ष के जो संसद हैं वह बहस कर रहे हैं संसद में कानून नहीं लागो कर रहा है उन में से एक MP है उसको मैंने इमेल किया उसका नाम है फ्रेंक पॉलन मैंने उसको एक इमेल किया और पूछा कि आपके देश की संसद में 20 साल से बहस होती है आप वैट क्यों नहीं लाते हैं और WTO की भी कंडिशन है फिर भी आप वैट नहीं लाते हैं इसका कारण क्या है फ्रेंक पॉलन ने कहा कि हमारे देश में अगर हम बैट लाएंगे तो हमारी आर्थिक व्यवस्था टूप जाएगी इसके लिए हम बैट नहीं लाते हैं मैंने उसको पूछा आपकी आर्थिक व्यवस्था कैसे टूप जाएगी वो कहता है कि हमारा देश हम्री का कैसा दे वो इस्टोकिस्ट हो सकता है, डिस्ट्रिब्यूटर हो सकता है, एरिया रिटेलर हो सकता है, रिटेलर हो सकता है, और वैल्यू एडिट टैक्स की डेफिनेशन है कि कोई वस्तु जितनी बार विके, जितनी बार उसमें वैल्यू एडिशन हो, जितनी बार उसमें मूल का हो उतनी वार उसके टैक्स लगे तो वो कहते हैं कि अमरीका माल बनाने से माल पिकने तक तीन चार चरह में बस तो गूंगती है अगर हम पैट लाएंगे उसकी कीमत बढ़ जाएगी कीमत बढ़ेगी इंफलेशन बढ़ेगा इंफलेशन बढ़ेगा तो हमारी सरकार का फिसकल डेफिसिट बढ़ेगा फिसकल डेफिसिट बढ़ेगा तो अमरीका की एकोनोमी कॉलेक्स हो जाएगी इसलिए आम पैट नहीं बिलाते हैं एक बात दूसरी बात उसने कही हमारा जो संभिधान है अमरीका का वो राज्यों के विशेश अधिकार की बात करता है और अमरीका में 50 राज्य हैं हर एक राज्य को उतनी ही ताकत है जितनी अमरीका की सरकार को यह जो United States of America है यह अमरीका की केंद्र सरकार है और अमरीका में 50 राज्यों की राज्य सरकार है केंद्र सरकार राज्य सरकार के अधिकार बराबर है केंद्र को कुछ टेक्स लेने का अधिकार है तो राज्य को भी विशेश टेक्स लेने का अधिकार है और अमरीका के सम्विध में विक्री कर सेल्स टेक्स राज्य के विशेस टेक्स के अधिकार कानून में आता है और वैट लाने से वो सेल्स टेक्स हटाना पड़ता है राज्यों के अधिकार खतम होते हैं इसलिए वो कहते हैं हम हमारे संविधान का उलंगन नहीं कर सकते इसलिए बैट नहीं लाते हैं वो कहते हैं हमारा संविधान संगी ये संविधान है फैडरली कॉंसिट्यूशन है तो हम इसलिए वैट नहीं लाते हैं ये दो बाते ये दोनों बाते भारत पे भी लागू होती है भारतिये संविधान भी फैडरली कॉंसिट्यूशन है बस इतना ही अंतर है कि भारत में एक क करके दिख्राइबिया बीक्री करका विशेश हदिकार राज्य को है कि लेकिन हमारी सरकार करके बैट ला सकती है अबरी कर सक्क्राइब की सरकार प्यात्वी कि हम सम्मेधान-पुल Tanzal को पूछा अगर आपके समुखेधान का अप उल्लंगर नहीं कर सकते तो डबलूटियोग चर्ट का उल्लंगर कैसे कर सकते हैं तब उसने मुझे बताया कि हमने डबलूटियो को साइम करने के पहले हमारे सम्भधान में एक संशोधन किया है और वह संशोधन यह है कि जबी भी अमेरिका का सम्विधान और दुनिया का कोई भी समझोता एक दूसरे के विपरीत होंगे तब हमेशा तब अमेरिका का सम्विधान ही लागो होगा समझोते की कोई ताकत नहीं होगा Always American Constitution will prevail कोई International Treaty और American Constitution का जगड़ा होगा तो यही बात मैंने भारत के दो मंत्रियों को कही और वो दोनों पूर प्रधान मंत्री है कि आपको इतनी अकल नहीं थी डव्लू टी ओ साहिद करने के पहुए अम्रीका के लोगों को यह अकल है कि संविधान संशोधन कर लिया और संशोधन ऐसा किया कि अंतराश्विय संदी और अम्रीका का संविधान में जगड़ा है तो संविधान अम्रीका का महतु पूर है संदी का कोई महतु नहीं है यह भारत में अगर हम करते तो हमारे उपर य और यह देखती जिसमें मुझे यह का उसका नाम है इंत्र कुमार गुज्रा जो बारत में प्रदान मंद्री रह चुप रहा हुआ हुआ हम भी यह कर सकते थे सम्विदान चंशोदन लेकिन चूंकि हम विकारी है इसलिए हम कुछ नहीं हम तो हाथ पहला कि अमरीका के सामने खड़े हैं भीक मागने के लिए जो कर सकता है वो अमरीका कर सकता हम कुछ नहीं कर सकता है बैदर से हम नोचार से तो इस कारण से हमने तो सम्विदान चंशोदन विना किये गैट करार सही कर दिया तो गैट की हर एक शर्थ हमारे उपर अब भारी पढ़ने वाली है अमरीका ने संशोदन करके गैट करार सही किया तो कोई भी काम जो अमरीका विरोधी है गैट की अंदर है अमरीका उसे नहीं माने तो कोई उसका कुछ नहीं भी विरास है पर वो कहावन दिया ना जिसकी लाठी उसकी भैस ताकत जिसके हाथ में है कानून उसके पक अपर आपने हैं दुनिया के सारे निएंग तोड़ कर उसने एराग पर हमला किए पहले दुनिया को बताया कि उसके पास परमानुब अटम बम है अःटम बम है इराग के पास कोई बम तो क्या बंदुग की गोली नहीं लिक्ती ना एटम बम ना एटम बम ना हैडरोजन बम ना कोई बम फिर अमरीका ने हमला किया तो कहता हाँ किया अभी जिसको जो करना एक दर ले किसी ने क्या कर लिया उसका United Nations जैसी अंतर राश्विय संस्था भी अमरीका की हाजी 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 करती रहते अफगनिस्तान पर हमला किया आप किसी ने क्या कर लिया जापान के उपर दो एटम बम गिरा दिये अभी काने किसी ने क्या कर लिया कोडिया के उपर बम गिरा ये उसने किसी ने क्या किया वेतनाम के उपर बम गिरा दिये किसी ने क्या किया तो जिसकी लाखी उसकी बहें से वो भी होता है कोई संती हो, कोई नियम हो, कोई कानून हो अगर आपकी ताकत है तो सारे नियम कानून आपकी जेट में है और अगर ताकत नहीं है तो वही नियम कानून आपके लिए फांसी का फंदा है तो अमरीका को गेट करार सही करने के बावजूद वैट नहीं लाया तो कोई उसको कुछ नहीं कह सकता हमने सही कर दिया है गेट करार तो वैट लाना हमारे लिए कंपल सरी हो गया यह हमारी सरकार के अब यह जो शर्थ है डब्लू टीो की इसके आधार पर वैट आया है उस व लागू कर दिया और जिन राज्चों में कानून बनाके उसको लागू किया उनकी इस्तिती क्या है 15 मार्च को सरकार ने ड्राफ्ट दिया 15 मार्च को और 30 मार्च को ज़्यादातर सरकारों में कानून बनाके लागू कर दिया कुछ राज्यों सरकारों की तो यह इस्तिती थ कोई बहस नहीं कोई बात नहीं और मज़े की बात यह है कि यह बारत में पहला ऐसा एक कानून बने टेक्स का जिसको बनाने वालों को मालूम नहीं है कि कानून क्या है कानून बनाने वालों को माईती नहीं कानून क्या क्योंकि जब यह कानून बन गया मेरे जैसे कुछ लोगों के हाथ में वो ड्राफ्ट आया एक बार करनाटक राज्यसरकार के बित्यमंत्री को मैंने वो कानून की फोटो कॉपी और मेरे एक चिप्ठी के साथ बेजा आपने मे biblical आप में यह पिए पढ़ लिए है कि इसमें क्या-क्या लिखा आपको अंद्भा है करें तो वह आगा वित्यमंत्री सिद्र हमेयया वहता है नहीं अभी पढ़ने इन्हें जंता के प्ऱती है उन्होंनने नहीं पढ़ा है और कानून बन दिया है कई राजियों में मंत्रीयों ने यए कःए हमको पढ़ने का टाइम ही मिला क्योंकि एक दिन पहले कानून बना अगले दिल्ला हो गया हम उसमें कोई बहस नहीं कर सके सुझाव ढूंप पर shoulderselite ईसी स्थित देश्ट मैं आई तो परिणाम क्या हुआस अधिकांऩ वेमांच्वं सदोब माहीत किया है जिनके द्वारा लागु किया जा लहा हैं उनको माहीति द्रॉद Paypal करें और पिछले धाइती महीनों में ज eruते Gr待 कर inmates और बड़े बड़े व्याख्यानों में ओफीसर आके सामने बैठते हैं कमिशनर आके बैठता है मैं पूछता हूं तुम क्यों आई हो क्यों कि मैं तुम को गाली देने वाला हूं तो उसने का आपके व्याख्यान से महीती मिलती है कि बैठ क्या है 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 हमको तो बाई नई देना है कि बैठ जाए लागू ओफीser करना है अने सरकार हमारा एक वर्क-शॉक करने वालजां है कि दूसरा बर्क-शॉक करते तीसरा और लेगी पिर अब लागू करेंगे दस्वार पर दस बार विक्री पर टेक्स अब इसमें सरकार ने एक और बात कही है एक इंपट टेक्स और एक आउटपूट टेक्स है वो क्या होता है एक लाग रॉपय का आपने माल खरीदा कलपना करो चार परसेंट उसके बैठे ठीक है वही माल आपने 2,00,000 रुपए का बेचा और कल पना करो फिर से 4% उस पे टैक्स है तो जब आपने खरीदा तब आपको टैक्स बरना है और जब आप बेज रहे हैं तब भी आपको टैक्स बरना है लेकिन नेट टैक्स जो सरकार के पास जाएगा वो क्या बिक्री के समय जो आपने टैक्स भरा और खरीद के समय जो टैक्स दिया है दोनों को घटाया जाएगा माइनस किया जाएगा जो आएगा हिस्सा वो नैट टेक्स है जो गवर्मेंट को जाएगा तो आउटपुट टेक्स माने विक्री के समय दिया जाने वाला इनपुट टेक्स माने खरीद के समय दिया जाने वाला दोनों को घटा के output tax minus input tax वो जो है वो net वैट है वो आपको सरकार के खजाने में भरना है तीसरी एक महत्वपूर बात जो इसमें समझने की है वैट में हो ये कि हमारे देश की सरकार में 550 वस्तूओं पर ये टैक्स लगाया है अभी ये साल अगले साल सरकार कह रही है कि 2000 वस्तूओं पर और लगाएंगे चिदमपरम का ये बयान है संसत में और 2007 में 8000 और वस्तूओं पर लगाएंगे माने 2007 तक हिंदुस्तान में साड़े 10.000 वस्तूओं पर बैट आजाएगा कई व्यापारी महारे जी आज मुझे ये कहते हैं राजवे हमको क्या हमारे याँ तो बैट नहीं है जैसे ये कपड़े का दंदा करने वाले लोग है न टेक्स्टाडी वाले इस पर ये साल बैट नहीं है तो मैं कहता हूँ चिंता मत करो 6 महीने की दे रहे अभी अगला फाइनेशियल आ रहा है तो तो तुमारे उपर वैट आने हो तो जो लोग आज ये उम्मीद में बैटे हुए है कि हमारी वस्तू जो हम बेच रहे हैं उस पर वैट नहीं है अगले साल ऐसी डाइजार वस्तूओं पर कुल हो जाएगा और उसके अगले साल साड़े दसजार वस्तूओं पर हो जाएगा और साड़े दसजार वस्तूओं का जो उत्पादन हमारे देश में होता है उससे कितनी वस्तू जादा है कुल तो मात्र 45 वस्तू बचेंजी जिस पर वैट नहीं होगा बाकी सब पर वैट होगा जो कुछ भारत में बन रहा है उसमें मात्र 45 वस्तुएं हैं जिन पर टैक्स नहीं होगा बाकी सब पर तो अब हम ये समझ लें कि हम एसी कोई वस्तु बेच रहे हैं जिस पर इस साल बैट नहीं है अगले साल जितना कुछ हम बेच रहे हैं अगर उस पर वैट नहीं है तो ये कल्पना मत करिए कि कभी नहीं होगा अगले साल से और दो साल के बाद लगवग दस साड़े दस हजार वस्तुओं पर वैट आ जाएगा एक कदम आगे चलू वैट के बारे में एक जो सबसे महत्तुपन बात है हमारे देश की सरकार से जो हमें सुनने को मिल रही है कि बार बर हमको यह कहा जारा रोज टीवी में जाहिरात आता है अखवार में बड़े बड़े जाहिरात आते हैं रोज भित्यमंत्री का वयान आता है उसमें आट-दस महीती वो दे रहे हैं पहली मही तो विदेश व्यापार में बहुत मदद मिलेगी तीसरी महीती वो दे रहे हैं कि इस से भारत के अधिकारियों की अधिकार शाही बिरोक्रेटिजम जिसको हम कहते हैं लाल फीता शाही अधिकार शाही वो बहुत कम हो जाएगी चौथी माहिती वो हमको दे रहे हैं कि भारत सरकार का टेक्स कलेक्शन का सिस्टम बहुत आसान हो जाएगा पाच्वी माहिती दे रहे हैं व्यापारियों को बहुत सुविधा औ इसी एसी 10 माहिटी दे रहे उठी MR करके समेफ familiarity की जूट में हिम से हमारी सरकार रूप कतना हम से जूट बोलती विख उसकी एक-एक में आपको अभी देने की कोशिश कह理ा कहते हूं सबसे पहले जब वैट आया हिंदुस्तान में आपको वालू में यही राज्य में याद है आप 98 में और परिणाम क्या हुआ सरकार परिशान हो गए एक ही साल और सरकार में वापस किया उसका क्यों नहीं लाया आगे तक क्यों नहीं किया क्योंकि बहुत तकलीफ हुआ तकलीफ क्या हुआ जो अधिकारी वर्ग था उनका ये कहना था कि ये इतना complicated है कि इसको लगातार चलाई रखना मुश्किल है इससे अच्छा sales tax है तो महराश राज्य ने सबसे पहले experiment किया और वापस लिया क्योंकि ये complicated बहुत है complications क्या है वो अभी आपको थोड़ी देर में दिखाई दे जाएं दूसरी एक जानकारी आपको देदू हमारे भारत देश में हर्याना नाम का एक राज्य जिसके मख्यमंत्री ओम्प्रकास चोटाला ने भारत के सबसे पहले राज्यों में इस्थान हासिल किया वेट लागू करने का ओम्प्रकास चोटाला ने पूरी ताकत कि ग्राहकों ने कहा कि अगर यह नहीं सुनता है तो कान पुकड़ने उता है अब चोटा लगों पूछा जाता है कि आप चुनाव हार गए क्यों तो कहता है मैंने वैट लागू किया जबरजस्ती किया इसलिए चुनाव हार गए मैं आपको एक और महत्य की बाता हूं भारत के जितने मुख्यमंत्रियों ने वैट का समर्थन किया या वैट लागू करने की बाद जोर शोर से कई वो सब चुनाव हार महारास्त के पड़ोस में एक राज्य है मध्यप्रदेश मध्यप्रदेश का मुख्यमंत्री दिग्विजय से सबसे खराब बैठ का कानून महाराज जी उसी ने बना सबसे खराब और वो सबसे खराब क्या था थोड़ी देर में आपको बताऊंगा इस स्लाइड शो है उसने सबसे खराब बैठ का कानून बनाया और सबसे बुरी तरह से चुनाव हारा दिग्विजय से दूसरा मुख्यमंत्री हमारे भारत देश में चंद्रबाबु नाईडू आंध्रप्रदेश वो भी बुरी तरह से चुनाव हारा जो बैठ का पूरा सबसे तीसरा मुख्यमंत्री SM कृष्णा करनाटक में वो चुनाव इतनी बुरी तरह से हारा कि उसकी अपनी पक्ष की स साथ मिलकर सरकार बनानी पड़ें करनाटक और ऐसे प्रश्नागों करनाटक छोड़के महाराष्टानापड़ा गवर्नर बन पड़ें कि राज्य ही चून गया ऐसा मैं वह थो स कारण क्या है तो क्यों आठ राज्यों में अभी तक और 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 मेरे जैसा आदमी इस वेट का विरोध कर रहा है उसके तीन-चार मुख्य-मुख्य कारण है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं सबसे बड़ा कारण सरकार कहती है जी दुनिया के 123 देश में वेट हैं हम भारत में क्यों नहीं लाएं हूं कि इसमें सरकार थोड़ा सच होती है और बड़ा सच छुपा जाती है बड़ा सच क्या है दुनिया के जिन 123 देशों में बैठ है वहां पर दूसरा कोई भी इंडायरिक टैक्स नहीं है कोई भी दूसरा अप्रत्यक्ष कर नहीं है और भारत देश में जहां बैठ आ रहा है वहां 14 तरह के इंडायरिक टैक्स हैं पंद्रवां इंडायरिक टैक्स बैट है यूरोब के देशों में सबसे पहले बैठ आया जर्मनी और लैटिन अमेरिका के देशों में सबसे पहले बैठ आया ब्राजील ब्राजील दुनिया का पहरा देश है माराजी जो वैट लाया लेकिन बहुत मैं तुम्हों ने ब्राजील की सरकार ने सारे दूसरे इंडारेक्ट टेक्सिस खतम किये उसके बाद वैट लाया और 20 साल 20 साल माराजी ब्राजील की सरकार ने बहस किया वैट पर संसद के अंदर संसद के बाहर 20 साल के बाद जनता ने जो कुछ सुझाओ दिये व्यापारियों ने और उद्योगपतियों ने जैसा कहा वैसा वैटा तो ब्राजील ने 20 साल लगाया वैट लाने के लिए 1960 में उनके चर्चा शुरू हुई और 1980 में वैटा है 20 साल लगा उनको अध्यान करने के इसी तरह जर्मनी में 12-13 साल बहस चली जर्मन संसद में उसके बाद वैटा है जितने भी देशों में वैट है आपको दो बाते महतु की मैं जन्ना बताना चाहता हूं वहां कोई भी सिर्फ एक ही टैक्स है जैसे शुड़शर ellend एक देश वहां चुच भी नहीं होगो सिर्फ राइपक्स जाहां बैठ बाकаты दूसरा कोई टेक्स पनामा एक त्यसरा देश जहां बैठ है बाकी कोई टेक्स नहीं ऐसे 23 देश हैं दुनिया में जहां सिर्फ एक ही टैक्स है वैट बाकी दूसरा कोई टैक्स नहीं है 84 देश ऐसे हैं जहां पर दो ही टैक्स हैं एक वैट और एक इंकम टैक्स बाकी कोई टैक्स है अब भारत की बात करें भारत देश में 14 इंडारेक्ट टेक्स है एक डायरेक्ट टेक्स है और उपर से बैट यह इस्तिती हमारे देश तो आप कल्पना कर सकते हैं जिन देशों में सारे इंडारेक्ट टेक्स खतं किये और वेट लाया वह सफल होने वाले अब जिन देशों में महाराची डायरिक टैक्स नहीं है उन देशों में बैट का रेट क्या है वैट की दर क्या है और कितनी वस्तु में हैं जिन पर वैट है सुर्जर लेंड की बात करता हूं सुर्जर लेंड दुनिया का सबसे ऐसा अधबुत देश है जहां बैट सिर्फ डेढ़ टका है 1.5 परसे और सभी वस्तुओं पर एक जैसा है 1.5 परसे माने सौ रुपए का माल बनाइए एक रुपए 50 पैसे टेक्स में दे दीजिए बात ख ना आपको बिल रखना है ना कैश मीमो रखना है ना बाउंचर रखना है ना परचेज रजिस्टर ना सेल रजिस्टर ना कोई डॉकुमेंट आपने घुशित किया मैंने सौ रुपए का माल बनाया 1.5 रुपए बर दिया बात खतम हो गई अब उस माल को आप पूरे यूर का स्टम्ध भी नहीं लेते हैं अधान कर से ना सरल कर दिया उन्होंने टैक्स के स्टुट्चर को आप कोई भी दूसरा टैक्स नहीं सिर्फ एक बैट है और वह बहूंँ रे कई में डेश हैं वहां पर किसीमें 3.5ट करोई, 4.5 बढर तका 6.5-7.8 बढर याइक नोइक नि लिए हजारों दूसरी वस्तूओं पर बहुत कम और बाकी दूसरा कोई टैक्स नहीं है यह सबसे महत्यू की बात है जानने की इंदुस्तान में जो सबसे खरब इसको सरकार ला लेए एक मेहत्व की यूरॉप यूरॉप के सभी देश क्रणा नहीं को कही बहुत है केंद्र की सरकार ने इन सेनपर वेट और सटेट वेट में अगर आप सेनपर ब dönते थो अपने माल को इस देश के किसी भी राज के किसी भी विगावन का में घुआ कि कोई प्रॉबलम लेकिन इस्टेक वेट रोप hm Central का नहीं है, State का है और State में अलग-अलग कानून अगर बना दिये हैं तो तकलीफ ही तकलीफ है तो Inter-State Business बहुत तकलीफ में आता है ज़ित वैट होता है और Send-Wet होता है तो Inter-State Business बहुत सरल हो जाता है तो दुनिया के सभी देशों में जहां वैट है वो सेंट वैट है, इस्टेट वैट नहीं, तीसरी एक और महत्यू की बार, जहां भी देशों ने वैट लाया, दुनिया के हरे देश में, दो नियम बना दिये उन्हों, बहुत इंपोर्टेंट है यह, नियम क्या बना दिया, कि सरकार जो टैक्स ले रही है, वो टैक्स की माल नहीं है, जो रगन्यू कलेक्शन हो रहा है, टैक्स की माध्यम से, सरकार उसकी मालिक नहीं है, कस्टोडियन है, यह रूल है उनके, नियम, सरकार जितना टैक्स इकठा करेगी, उसकी वो मिल्कियत नहीं है, संपत्ती सरकार की नहीं है, सरकार उसकी रक्षा करने के लिए ग सुरक्षा करनी के लिए है मालिक नहीं है मालिक तो वो है जोटैक्स दे रहा है तो वहां नियम क्या बना जब सरकार कस्टोडियन हो गई और टैक्सपे और मालिक है तो मालिक को जबी भी जरूरत होगी तो पूरा टैक्स वापस होगा यह नियम है सभी यूरोप के दुश्व लैटिन अमेरिका में अब जरूरत कैसे होगी मैं आपको दो उधारण देता माली आप फ्रांस में बिस्निस करते हैं और आपको 20 साल हो गया आप 20 साल से फ्रांस में वैट भर रहे हैं इमानदारी से टैक्स में 21 साल में एक दिन आपक सरकार को कहेंगे कि मैं फ्रांस छोड़के जर्मनी में सेटल होना चाहता हूं और मेरा बिस्निस पूरा में जर्मनी ले दाना चाहता हूं उसी दिन आपका 20 साल का एक एक पाई जो आपने पे किया है वह आपको वापस मिलेगा उसी दिन और सरकार आपको धन्यवाद पत्र चोड़कर जा रहे हैं इसलिए ये टैक्स का पैसा आप अपने साथ लेके जाईए क्योंकि हम इसे नहीं रख सकते हम इसके मालिक नहीं है मालिक तो आप आप फ्रांस चोड़के जर्मनी जाएए जर्मनी चोड़के वेलजियम चोड़के डेनमार्क चोड़के किसी और तीसरे देश में चले जाएए टोटल जो बैट आपने पे किया है 20 साल 20 साल 30 साल 40 साल वो एक दिन में आपको पूरा वापस हो जाएगा आप उपना वेट वापस लेके दूसरे देश में जाएए बिजनस शुरू करिए बिजनस शुरू करने के बाद वहाँ पर वेट बे करिए फिर 20 साल वाद आपका दिल उप जाए वो देश को छोड़कर और किसी में चले जाएए वापस मिल जाएगा इस तरह का नियम है सभी दूब गई भूजा दाया धरती कम को गया आग लग गई कुछ हो गया फैक्टरी बंद दुकान बंद सब धंदा बंद वो दिन आपको आपका पूरा टेक्स वापस मिलेगा ताकि आप नया धंदा शुरू कर सके और नया धंदा शुरू करने में तीन साल तक सरकार आपसे टेक्स नहीं लेगी तीन साल बाद आपसे फिर टेक्स लिया जाएगा यह दो नियम है भारत में ऐसा कोई नियम नहीं है और अगले 500 साल बनेगा उसकी कोई कलपना में यहां तो क्या जितना मिले खीचे जाओ लेते जाओ भीचते जाओ लेते जाओ अपनी जिम में रखते हैं एक तो सिंगल पॉइंट वैट है दूसरा टेक्स की दर बहुत कम है और सेंट वैट है सेंट्रल वैट है और रिफंडेबल है और टोटल इंडारेक्ट टेक्स खतम करके लाया हुआ और एक इंट्रेस्टिंग बात जितने यूरोप के देशों में वैट है वहाँ पर व का मतलब है आपको जेल बेज देने का अधिकार इस जुडीर में उपकी संपत्ती जपत है बाज़ार में वेच देने का अधिकार जुम गांद कि उल्ट-ग क्वाम क्यों आठें को ज Pan ये लेकिसी हैं अधिकार को नहीं होता यूरोप के किसी भी देश ऐन और लाटिन अमेरिका के किसी देश है उनको अधिकार नहीं हैं उनको सिर्फ ड्यूटीज Sir ओप एसे करदंबरम राइटस को पटबिब्ल左 स्वार बाइने वाले को हैं क्युए और जयादा तर देशों में पबैध का कंश्णर या वैत ओफिसर् नि कीसी व्यापारी को फोल करता है क्क कंडीशन क्या है, मालओ आपने टैन्स राइव और गल्ती से ज़्यादा देनी हैं, तब वह गैंच कमिशनर आपको फोन करेगा, सर्टा का थो मैंने रिटर्न देखा है, आपने तो गल्ती से ज़्यादा टैक्स पर दिया है, आप मुझे टाइम दीजिए, मैं आपका वापस पैसा देने आना चाहता हूँ आप गुलेंगे सेटर्डे को आना सेटर्डे जो हूँ वीक लिए ओफ है संडे ओफ है संडे आना तो आएगा और आपके हाथ में पैकेट दे के जाएगा और दस दार यूरो डॉलर का हो सकता पुचास दार यूरो के जिन लोगों से मैं बात करता हूं मैं कहता हूं भाई वेट कमिशनर का फोन आए तो कहते हैं राजी दिवाली ओती है उस दिवाली पक्का है कि हमको दस वीस हजार डॉलर देने आ रहा है पक्की बात है अधर्वा क्य Pop tornado से कोई बड़ी बरी गलती हो गया कोई कि यसी क्ता कि अधि cura यहां आपको करनें और आपकी और लुट करें क्या क्या है है कि अधम शब्र सप्केश करें आом कि आपकी है पूंठ में चाहिता आपपनेंटेंद का इजिए फिर वह आपके साथ और आ पोज़ेंगे मेरे घर में आजाओ तो आजाएगा आपको अगर सूविदा है वो पूछेगा आपको सुविदा है तो आप मेने आसकते आपको नहीं मिलपत टाइम नहीं आपके आने का ठीक है मैं आपके पास और यूरोप के कोई भी देश का वेट कमिशनर टेक्सपेयर को सर करके बात करता है सर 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 ओके सर राइट सर वरी गुट सर फाइन सर आधी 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 यह बात करता है भारत का बारत का वेट कमिशनर आपका सर तोड के बात है वो तो सर सर करके बात है बारत का वेट कमिशनर तो आप जाओगे तो कमरे में कुरसी नहीं रखेगा कहेगा बार खड़े रो और खुद बैटा बैटा चाहे पीता रहे प्रुसत नहीं इकला उपर सो आउनर सो तो टेंग एलफी में बहुत फरक है और इससे भी ज्यादा इंट्रेस्टिंग बात है जो बहुत पहतु किया फिर में आता हुआ दुनिया के किसी भी देश के वैट कमिशनर को पगार नहीं होती है इसको कमिशण मिलता है जतना वह टेक्स लेगा उसका कमिशन फिक्स होता है और हर देश में अलगिज कुई देश में 0.5 तका मनें आपने जो tota genau टैक्स इकठा किया उसका 0.5% का कमीशन आपने जो टैक्स इकठा किया उसका एक तका कमीशन एक तका से कहीं ज्यादा नहीं और 0.25% से कहीं कम ने तो 0.25% से लेकर 1% Jonathan के बीच में कमीशन फिक्स होता है किसी को सेलरी नहीं है कमिशन और एक मज़े की बार किसी भी वैट कमिशनर को यूरोप के किसी भी देश में सरकार का घर नहीं मिलता रहने के खिराई के घर में रहना को सरकार का टेलीफोन नहीं मिलता सरकार का मुबाई फोन नहीं मिलता सरकार की कार नहीं मिलत प्राइच haircut में आने जाने के लिए वीवी वच्छों को तो कभी कोई विदा नहीं मिलती जो करना है अपने पैसे से करना है सरकार की तरफ से कोई सुविधा नहीं आपको जो कमिशन मिल रहा है उसी से आपको अपनी जिन्दगी चलानी है बागी आगे कोई बात नहीं है भारत देश में इसका ठीक उल्टा होता है वेट कमिशनर को पगार तो है और उसको धेर सारे पगार के साथ इमॉल्यूमेंट से हाउस टेक्स अल और उसके मम्मी पपा भी बीमार पड़ जाए वेट कमिशनर के तो उनको खर्चा अलग मिलता है तो भारत का जो वेट कमिशनर है और यूरोप का वेट कमिशनर है जमीन आसमान करता है हमारे देश की सरकार है ये सारी महिटी छुपाई योगों से और बोल दिया कि यूरोप के 123 देशों में बैठ है तो भारत में भी आना चाहिए लेकिन यह नहीं बताया क्यों 123 देशों में किन आधार पर वेट है और हमारे किन आधार पर आए सबसे खराब बात हमारे देश में जो हुई है भैत में कि घेर सारे दूसरे टैक्स भरते हुए आपको बैठ देना है अब उसमें एक और मेहत्व की बात में कहते हुए यह स्लाइट में शुनू करूंगा भारत देश के नागरिक अगर नेट इंकम कर रहे हैं तो उनको tax देना है income tax वाट समझना आती है नेट इंकम और अगर आप ग्रॉस इंकम कर रहे हैं तो अब आपको tax देना है वैट वैट जो है न ग्रॉस इंकम पर लगने वाला टेक्स है यह बात सबसे महतु की है जिस पर मैं अब आपका ध्यान आकर्शित करना चाहता हूं और महारत जी से विशेश निवेदन करना चाहता हूं यह सब को बता है आपकी ग्रॉस इंकम अब टेक्सेबल हो गई नेंट इंकम पहले से टेक्सेबल थी इसका माने आपकी टोटल इंकम टेक्सेबल हो गई आप अपनी इंकम छुपा नहीं सकते वैल्यू एडिट टेक्स लाने के पीछे हिंदुस्तान की सरकार की सबसे बड़ी साजिश है वो यह कि भारत के व्यापारी और उद्योपती वर्ग की सारी इंकम सरकार की आँखों के सामने रहे आप उसे चुपा नहीं सकते अभी क्या होता था अभी जब आप सेल्स टेक्स देते थे तो उसमें ग्रॉस इंकम टेक्सेबल नहीं थी नेट इंकम टेक्सेबल थी तो उसमें आप थोड़ी बहुत बचक कर सकते थे बचक करने को सरकार कहती है कर चोरी और मैं उसको कहता कि आप टेक्स इविजन कर रहे हैं और मैं मानता हूं कि आप इस देश की डॉमेस्टिक सेविंग्स बढ़ा रहे हैं अगर आप टेक्स नहीं भर रहे हैं तो आप इस देश की बचत बढ़ा रहे हैं सरकार कहती है कि कर चोरी कर रहा है मैं कहता हूं कि आप टैक्स सेविंग्स करने से इस देश की पचत पड़ाते हैं कैसे हिंदुस्तान के जो लोग टैक्स में पैसे कटोती करते हैं या टैक्स नहीं बढ़ते हैं या टैक्स की चोरी करते हैं जो भी शक्त इस्तेमाल करें वही वहीदी लोग सबसे ज़्यादा डोनेशन देते हैं गया बगिभशस जश्यादा गुषियर अप महाराजी मेरे बहुत दोस्त हैं जो हर साल इंकमटैक्स के चैटेक्स के लिए उनकी घर में चार-चार चार्टेट क्यों जिनको मइने का 50,000 रुपय का सेलरी देते हैं सब्सक्राइब नहीं जाना चुना कुल इनको कहता हूं भाई तुम इतना खर्चाण चाटेद इकाउटेंट पर करते हैं और इतना दान में देते हैं रोज का एक लाग रुपए का दान दे सकते हैं 15 2012 invari है जानता हूं मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं जेन समाज में बोलाग रुपए दान देते हैं 30未an डिए साल का उनका चुछ टोटक डोनेशन हैं वी मैंने दिन में कर दिया तो रोज को सलूट करता है वो कहते हैं राजीब भारती संस्कृती में कुपात्रों को दान नहीं देते कुपात्रमाने भारत की सरकान उसको हम नहीं दे सकते आप दान में वागो तो घर भी खाली करते आपको गौशाला बनानी है हम देंगे दस पर आपको तालाब खोथना है हम देंगे 20 पर आपको गरीब बैणों की शादी करनी है गरीब बेटियों की हम देंगे 50 कर कोई भी काम के लिए दरवाजा खुला है इंकम टैक्स नहीं देंगे और उसमें से एक तो मेरे ऐसे अजीज मित्रा वो कहते हैं अगर कुपात्रों को दान दिया तो नरक में जाना पड़ता है हम नरक में नहीं जाना चाहिए अर्थात बात बुल्कुल सीधी सीधी है कि सरकार के टैक्स के पैसे को छोड़ी करके वो दान में देते हैं और इसका अर्थ क्या हुआ इसका अर्थ ये हुआ कि भारत देश में जो पैसा टैक्स से बचाया जाता है उसी से दान का काम चलता इसका अर्थ ये हुआ कि जो पैसा टेक्स से बचता है वही मंदिरों में काम आता है वही समाज के काम में लगता है वो जीवदया के काम में लगे, मंदिर के काम में लगे, मठ के काम में लगे, किसी दूसरे सामज के काम में लगे यह वही पैसा है जो टैक्स से आपने बचा लिया अब सरकार क्या कह रही है कि आपके पास टैक्स से कोई पैसा बचने ना पाए वेट के नाम पर आपकी ग्रॉस इंकम टेक्सेबल कर दिया और नेट इंकम टेक्सेबल है इंकम टेक्स के नाम पर माने टोटल इंकम अब आपकी टेक्सेबल है माने कोई भी पैसा अब आप बचा नहीं पाए अर्थार अब आप पैसे का दान नहीं कर पाए अर्थार पैसे का दान नहों तो मंदिर और मंदिर से जुड़ी हुई संस्थाइग ना चलें अर्थार मंदिर और मंदिर से जुड़ी संस्थाइग ना चलें तो धर्म का काम बंद हो अर्थात आप सब ईशाही बनने के लिए तयार हो जो यह है असली मकस्त बैट का और मैं आपको दिखाऊंगा इस स्लाइड में भारत सरकार ने इतनी बड़ी साजिश किया है जिसकी कल्पना आप नहीं कर सकते यह बैट का ड्राफ्ट आया आपको मैं जान कर देखा यह बैट आपको प्रश्ट पूछा था इस ट्राफ्ट में एक स्लाइड आपको दिखाऊंगा यह प्रोवीजन कैसे आ है मारा जी इसमें एक स्लाइड है वह आपको दिखाई नहीं देगी लेकिन वह स्लाइड यह है कि जितने इंटरनेशनल और्गनाइजेशन भारत में काम करते है वो सब टैक्स प्री कि उनको वैट एंगे और इंटरनैशनल और्गनाइजेशन को वैट अले टैक्सेप्री hai 22 अने कानून बनाया वेट का सबीराग्यों के कानून में इंटरनेशनल और्गनाइजेशनि को वैट फ्री रखा है अब ये इंटरनेशनल और्गनाइजेशन कौन है जितने भी चर्च औरगनाइजेशन है सभी इंटरनेशनल औरगनाइजेशन वह सभी वैट फ्री हैं और जितने हिंदो धर्म के मट मंदिर है वो सभी नब बैट में आ गए है और यह परिवर्दन किस दिन आया जिस दिन मन महंसिंग इस देश का प्रधान मंत्री बना इसके पहले एक ड्राफ्ट बना था वह बनाया था इंटरनेशनल ओर्गनाईजेशन को वैट से अलग रखना यह मनमोहंसिंग के प्रधान मंत्री बनने के बाद इसमें डाला गया मनमोहंसिंग इस देश का प्रधान मंत्री नहीं है सोनिया गांदी इस देश की प्रधान मंत्री कियोंकि मनमोहन सिंह को दो बार कुछ कि मैं तो मेडम का प्रधान मंतुरी हुं वह हम पप्लिक मीटिंग में आसे नहीं पॉला है एक अगर आप प्रेस कॉफरेंट में बोला है जिस दिली उस में उसने ता में मैंठम को प्रधान मंत्र हुं और मैडम मैंसा उस thing आप भारत के प्रदान बंतरी नहीं मैं मैंडम का प्रदान बंतरी अर्थार जैसे मैंडम कहेगी वैसे ही मैं करूंगा मैंडम कौन है क्रिशियन लॉभी की सरमुक्तिया सोरिया गान्म तो इंटरनेशनल और्गनाइशेशंज को बैट फरी बनवा दिया एक प्रवीजन डलवा दिया सारे चर्च हिंदुस्तान में वह कैथलिक्स हों या प्रोटेस्टेंट हों सभी इंटरनेशनल और्गनाइशेशन में गिने जाते हैं कि मुंबई वे जितने चर्च चलते हैं सभी international मुंबई तो छोड़ो गाऊं के गरीब से गरीब गाऊं का चर्च international क्योंकि उसका जो linkages है वह यहां नहीं है वह बाहर है तो उन्होंने एक प्रोवीजन डाल दिया आप गरत विद्ट अपर्फ्री अर्थात सारी क्रिस्टियन संस्थाइं वेट फ्री है ठीक है अब दूसरा मुसलिम और नाइज़ेशन कि बहुत सारी मुसलिम अर्गनाइजेशन इंडुस्तान में हैं जो इंटरनेशन और ने से और क्योंकि वो जोड़े हुए हैं गल्फ कंट्रीस के साथ हैं आपको मानूब को बहुत सारी उस्ट कि भारत में बनती है जिनके लिए पैसा आता है तो से आता है खाव मस्जित। और चट्थ की किसी भी अक्टिवोटी फर कोई टैक्स नहीं अर्थाद मस्जित।वर चट्थ की किसी भी एक्टिविटी पर शरकार की अधिकारी का कोई अंकुष नहीं However आपकी एक्टिविटी वैर्टॉब है नहीं है वो तो सेकंडरी है लेकिन आपके सरकार का अंकुष है या नहीं वो प्राइमरी है आपके जो हिंदू और्गनाइजेशन यह इंटरनैशनल नहीं है क्योंकि ये हो नहीं सकते हैं क्योंकि इनका एफिलेशन भारत के बाख़ी नहीं को इनका सबका NFL होगा वह भारत के अंदर होगा तो भारत बाका नदर हीदू धर्म हीदू sih वह बिश्ट यह जयन भी आते हैं और यह पुंत से ऐ हैं और पुन फत्र। सब तरह के लोग आते हैं सनातनी भी आते हैं सब तरे के लोग उनके जितने संगठन संपृदाय संस्थाय वह सभी वैट के अधीन आ गई एक और इससे भी जादा खतरनाख बात सरकार ने यह तै कर दिया है कि अभी जो संस्थाय प्रॉफिटेबल है नौन प्रॉफिटेबल है दोनों यह सबी बिस्निस करती हैं बिस्निस के डेफिनेशन में डाला है उसको अभी तक आप क्या करते हैं आप अगर मंदिर चलाते हैं मट चलाते हैं तो आप सेवा करते हैं लेकिन सरकार में वो सेवा हटा दिया अब उसको बिजनिस में डाल दिया बिजनेस में दो क्लैसिफिकेशन किया है नॉन प्रॉफिटेबल बिजनेस और प्रॉफिटेबल बिजनेस अर्थार मंदिर मठ सभी नॉन प्रॉफिटेबल बिजनेस में आते हैं और नॉन प्रॉफिटेबल बिजनेस भी वैट में आ गया है प्रॉफिटेबल बिजनेस तो आई गया है नॉन प्रॉफिटेबल बिजनेस भी आ गया अब इतनी बाते ध्यान में रखकर अब आप जरा देखिए यह स्लाइट इसमें में आपको देखिए आउन करो यह तो मैं यह हाथ में ले सकता हूँ यह तो बहुत सरम सी बात है यह परिभाषा है let us understand what जरा next हाँ value-added tax सरकार की definition क्या है सरकार की definition यह है ड्राफ्ट में यह definition उन्होंने दिया है value-added tax is multi-stage tax levied on value-added at different stages of production and distribution of a commodity, ध्यान से पढ़ना इसको, of a commodity or service or any adventure in the nature of service with or without motive of earning profit. With or without motive of earning profit. आप कोई भी service करें, कोई भी काम करें, आप उसमें से profit बना है या ना बना है? सीधे सीधे बात है, आप बन्दिर चलाते हैं, non-profit business है, लेकिन ये वैट की परिभाशा में है. मरा जी आप बैठना चाहेंगे दो? आप इधर आएंगे? देखने के? आप चीदे. तो जो business आप करते थे, business की अभी तक हमारे याँ definition थी, ऐसा कोई काम, जो पैसे कमाने के लिए किया जाए, वो business है. और ऐसा कोई काम, जो बिना पैसे के किया जाए, वो service है. सेवा और व्यापार में फरक था. अब सरकार ने क्या कर दिया? सेवा को व्यापार बना दिया. सबसे जादा विरोध होने की ज़रूरत है, इसी definition पर. कि तुमारी हिम्मत कैसे हुई, हिंदुस्तान की non-profit organizations, माने मंदिरों के सारे trust, मठों के सारे trust, उसको भी तुमने इसमें डबने. और ये बात, जब मैंने महाराजी कही ऐसे सांसदों को कही, जो थोड़े धर्म प्रेवी है, जो थोड़े जीम्दया प्रेवी है, जो कभी-कभी आप जैसे संटों की प्रवचत सुनने आते हैं, दिल में कहीं कहीं कोई दीपक जत्ता रहता है, उन्होंने कहा, रैजी भाई, सच में हमको मालूप नहीं ये हो गया. जो अधिश्या प्रवचत सच में हमको मालूप नहीं ये हो गया. मैंने का, आप संसत में गए हैं, हमने आपको संसत में इसलिए बेजाए, आप वहां बैठें, बहस करें, चर्चा करें, वो कहते हैं, हमको सरकार ने ड्राफ्ट ही नहीं दिया, इसको निकल वाते हूँ कि यह बहस नहीं हुआ निकाला नहीं गया इसलिए टैक्स नहीं आगया अब इस डेफिनेशन से आप समझ लीजें कोई भी मंदिर कोई बहट कोई भी संसा जो नूब्ले लबने व्यक्तियों के लिए जीन देरा के लिए काम करें कुछ भी करें वो सभी वैट में आने का अधिकारी मोर्व का शिकंजा आपके उपर आ दया अब कोई भी अधिकारी कभी आ सकता है आपके ट्रस्ट के सारे इकांट्स चेक कर सकता है और आप में अगर एकांट्स में कुछ खर्चा दिखाया हुआ है कि हमने तो इतना पैसा खर्च किया कभूत रोकोता ना डालने के तो आपकी प्रॉशन कर सकता है कि अवापको उसका जवाब देना पते हैं और वैट के नियों में सबसे खतरना फाराइजी हर बार आफिसर को कंविंस आपको करना पर देगा सब्सक्राइब कोई भी प्रश्चन करें युए कुट्स हैं और उसको कनविंस होने में क्या-क् करना आप संवीय नीजनर को किन्वेंस में क्या क्या लगता है तो बैदम कुछ पर नहीं करना है कि दरा मुझे लिए को कि समिचल करना को नभी अचुन दनिया काई कि उसको पैसा यूजन जो सकती दिर्शाल किसर और रिश्वद तक और उतनी बात नहीं उसके आगे लाइक उसके नजर आपकी कार पे पढ़ गएं। और आपकी आपकी कॉर्षक बहुत अच्छी है तोमस्स करने के लिए मतलए आपकी किसी प्लेट पर की खाल गए और उसको प्रिट आपका पषंद आ खेंगा, तो मतल ओप करना पर सकता है कि उसकी नजर आपकी किसी भी चीज़ करने के लिए डांस बार लगता है और डांस बार से ज़्यादा लड़की लगती है रात को देनी पड़ती है दारू के साथ है तब कमिशनर कंविंस होता है तब जाके आपको दया अप्रेंट करना के तहप कुछमा कर सकता है नहीं तो आपको रगड़ के रख सकता है तो यह डेफिनेशन इतनी खतरनाग है इसका जो अंतिल बाक्य है कमोडिटी और सर्विसेज और एनी एडवेंचर इंद नेचर और सर्विस विद और विदाउट मोटिव और अफर निक प्रॉफिट यह सभी अब वैट में आदेगा अब यह एक सिंपल सा चार्ट बनाया है समझने के लिए समझने के लिए यह बारत देश में वैट की पांच शरणिया बनाई है पांच सो पचास बस्तूओं पर वैट है मैं 46 और जिन पर वैट मैं जिस पर टाके बागी सभी बसका पर टैक्स और वो टैक्स की दर कैसी है कुछ बसकुएं यह जिन पर एक टकवारेट ₹ सोना चांई सोगे चांऌइक के गहने घीरे जारा बेशणी पत्तन पर्णस इन शभी पर एक टका वैट है उसके बाद कु चार टकाफ फॉर पर से फिर कुछ वस्तु है इन पर साढ़े बारा करेंट है कुछ वस्तु है इन पर बीस परसेंट है और तुछ वसंतु है जिन पर 34% तक रहे हैं 34% लास लिमिट है तर्टी फॉर में क्या क्या आता है जितनी भी मोटर इस्पिरिट मोटर इस्पिरिट माने डीजल कट्रोल केरोसिन और जो गैस आप इस्तेमाल करते गाड़ी चलाने में यह सभी और इन से निकलने वाले बाइप्रोड़क्स उसकी पूरी एक सूची है 20-22 प्रोड़क्ट है उसमें 34 परसेंट तो एक परसेंट हीरा चारट सुन्या चानि आदिया चार परसेंट में खाने पीने की बहुत सारी वस्तों है पॉस्ते निए और सबसे कम एक परसेंट तीन जिन वेट नहीं है महारत जी वह जरा ciek सबसे ज्यादा बैट क्रीव क्ला दारु शराब शराब अगर कही प्षेक्स करे किया है एर वन फेर को पुछाए कि भाई तुमने यह चुछा क्राब को टेक्स प्री कैसे कर दिया दूद्र पर driving भी हैं कि छाघ यहाच संज पर की दहीपोते मिठारियों का वेठों सब्टारियों को करां चर्कार क्या चाहिए है दूद्बन्त्यों शुद्ञ की नांत्यों एक उडारी को मैंने पूछा और वह पुझा तारू को कैसे भैट प्री किया तो उसने का आपको महीति नहीं है वालत की जितने भी सांसन है सब के पास दारू के काट ने जितने भी आमदार हैं आमदार मनें MLA और खासदार मनें MPS जादा तर MPS और MLS दारू के धंदे में हैं डायर्ट और इंडा है अगर नाम सुनना चाहें विजय मालिया खास दारू है नाम का सबसे बड़ा फञर गार ऑन कि इसकी पूरी पार्टी है जंता पार्टी जो जो दारू के पैसे से चलती है कि और यह क्यों जंता पार्टी महाराट्यी को मुरामत्यीं के लहाट जो कि आलोघी कराई कрем आपको मालू मुदा को मुराजी भाई के समय में एक पार्टी बनी थी जैप्रकाश नाराइक ने बनाइटी जन्ता पार्टी प्रधान पंतरी के रुप में बुराजी देशाई आये और उनकी ताकत से उन्होंने गुजरात में दारुबंदी कराई थी थोड़े दिन अगर रह जाते तो भारत में कि लेकिन उसके पहले उनको गिरादिया को cuma तो जो जन्ता पारटी बनी का विरोध करने के कि उसके बाद दूसरी वस्तु जिस पर बैट नहीं है वह लाटरी कि सब लोटरी गेट से हैं लाटरी पर कोई गार कि माने सट्डेवाजी करो और दारूपियो दोनों टैक्स कि माने दोनों में मरो और डूबो इसके लिए बैट आइसी कई-कई वस्तुमें हैं जो बैट से हरा लटरी वेट फ्री नमक जो सब से जादा इसके मालों होता उस पर भैक और मुझे बहुत दुख होता है इस बात को कहते हुए अभी थोड़े दिन भारत में ढूना गानजी ने महात्मा गान्दी के मीठू सत्याग रहता है सब्सक्राइब करने के लिए फिर से एक यात्रा निपारी और उसमें लिए पर टेक्स की लगता है भुजों बहुत दुख है यह करते हुए गांधी जी के शरील का अध्या ना थुना गॉट से ने किया गॉट जी विचाव का तो यह गांधी तो शुकार ज़ें और मीट नहीं वैट नहीं है भारत की कई राती सरकारों ने गांदी जी कर चैखे पर बैट गांदी जी की टोपी पर बैट और गांदी जी की पुटो रखते ये सब्सक्राइब अगलेज सरकार नहीं कर पाएखे ने ठीट लगाने का गांदी जी ने उसको परास्त किया अग्रेज सरकार में खादी पे बैट लगाने का कोशुश किया गांदी जी ने परास्त किया वो खादी पे भी बैट लगा दिया, चर्खे पे भी लगा दिया, टोपी पे भी लगा दिया, मीट पे भी लगा दिया, ये सब बस्तुओं पर चार टका बैट है जिन पर होना चाहिए टैक्स, वहाँ नहीं है, जिन पर नहीं होना चाहिए, उन पर बैट है यह जो पांच श्रेणी बनाई हैं सरकार ने पांच सो पचास वस्तूओं की एक श्रेणी बैट फ्री उसमें 46 वस्तूओं हैं मैंनों बता दिया लॉट्री दारू जैसी 46 वस्तूओं है उनमें से एक वस्तू है शक्कर वो कहना अगले साथ इन पर हम लगाएंगे यह जो 46 व सब्सक्राइब और बची हुई पर 20 और 34 परसेंट है यह है टेक्स का रिट अब इसमें नेक्स एक मिनट यह स्लाइड में आपको सिर्फ इसलिए दिखाने के लिए यह लगेगा कैसे टेक्स मालीजे कोई वस्तू है एक उसकी पर्चेस प्राइस है 100 रुपया और उस पर ट टेक्स कितना है 4 रुपया अब यही वस्तू को अगर 1500 रुपय में बेच दिया जाए आपने खरीदा 104 रुपया वस्तू की कीमत है 100 रुपया अब वो वस्तू को आप बेचते है 1500 रुपय में ठीक है तो टेक्स कैलकुलेशन उसके हिसाब से और जो टेक्स पेवल है वो नी इसमें चार पांच वस्तू में लिया एक वस्तू ले लिया 200 रुपय का है 8% है दूसरा ले लिया 300 रुपय का है 12% है ऐसे करके यह समझा है यह कोई खास बात नहीं है आप सब जानते है नेक्स्ट भया नेक्स्ट अच्छा अब इसको एक दूसरे तरह से समझाए आपकी मा 100,000 रुपई ऐक महिने में आपने 1,001,005 रुपई का खरिदी किया उसी महिने में आपने जो टेक्स्ट पे किया परचेस पर चार परसेंट अगर मांन लिजे दर है तो 4000 रुपय ठीक है फिर अगर आपने सेल किया उसी का 1,500,000 रुपई तो निशना हैका और जो फेल लाक पर आपने टेक्स दिया और एक लाख पर शुरू में दिया अब उसको घटाया जाएगा तो जो निकलेगा तो नेट वैट आपको पेकर नेक्स्ट अब जो वैट आया है उससे परिवर्दन क्या क्या किया इनों ने बहुत सारे जो टेक्स कानूर हटाने की जरूरत थी वो नहीं हटा और जो फालतू के थे उनको हटा दिया मेजर चेंजिस अभी हमारे क्या था सेल्स टेक्स था न तो वो वन पॉइंट टेक्स थे अभी कोई टेक्स आप एक बार दे दें वो सरल है या बार-बार बरेंगे वो सरल एक बार बरेंगे तो सरकार कितना बड़ा झूट बोल रही है कि बैट आने के बाद सरल्ता बढ़ेगी सरल्ता नहीं कठिनता बढ़ेगी फिर उसके बार रिड्यूस नंबर ओफ रेट स्लैफ लिडिन तो रिड्यूस नंबर ओफ लैसिफिकेशन डिस्प्यूट्स यह सरकार कहती है यह मैं नहीं मानता हूं सरकार के ड्राफ्ट में कैसे कहा हुआ फुल सेट उफ एजए सेटाफ िटेंशन रेचिंट फंफ पन फ्रॉंट फैवर सिफ्ट फॉड़िट अस्वेशन तो इसका इतना बड़ा जूट है यह sentence सरकार कह रहे हैं के self assessment का पूरा है तो आपने अधिकारिवों को क्यों इठा दिया है अगर self assessment ही है हमने जो कह दिया वह आप माझ लो फिर अधिकारी क्यों उसको cross check करें क्यों उसको verify करें क्यों cross verify करें इसका मालब यह है कि छूट बोल के आपको भसाना है यूरोप में जहां भी सेल्फ असेस्मेंट में है वहाँ अधिकारी कुछ नहीं पूछ सकता आपसे आपने डिक्लियर किया इतना टेक्स बनता है बात कतम हो गई उसके बाद कोई आपसे कौमा कि या जूंट काद माना वहाँ यह जाता है कि व्यापारी सब जूट है बेंमां है डगयत है इसलिए अधिकारी को उसके उपर बिठा दिया जो इमानदार है, करतब बिनिष्ट है, सत्तिमिष्ट है जो महाहराम को रहे ये जो अधिकारी वर्व को सरकार इमानदार, करतब बिनिष्ट बताती है वो अधिकारी वर्व की असलियत अभी आपने देखी होगी थोड़े दिन पहले हमने टीवी चैनल पर एक सीरियल देखा घूस महल उसका नाम घूस महल और वो दिखाया आज तक टीवी चैनल उसमें एक बात उन्होंने बताई कि दिल्ली का सेल्स टेक्स कमिशनर डिपार्टमेंट में कैसे घूस ली जाती है और दी जाती है वो मैंने देखा दिल्ली का सेल्स टेक्स डिपार्टमेंट महरत जी जिसका नाम अभी वैट डिपार्टमेंट हो गया है उसका ओफिस जहां पर है उसके ठीक ऊपर विजिलेंस कमिशनर का ओफिस है कि विजिलेंस कमिशनर का काम है भूस कोरों को पकड़ना ब्रशनाचारी को पकड़ना उसके नीचे सेंस्टेक्स कमिशनर का ओफिसे जाँ भयंकर भूस कोरी चलते हैं और मैंने मेरी आखों से देखा 83 अधिकारी 83 ओफिसर्स को हाथ से पैसा लेते हुए रिश्वत लेते हुए और अपने खीसे में रखते हैं लिया खीसे में और उसने बहुत इंट्रेस्टिंग तरीके से दिखाए सब्सक्राइब आधिकारी आते हैं नौ बजे ऑफिस में सब जाते हुए ले लेते हैं अंदर ऑफिस में घुषते हैं तो खीसा खाली होता सब फिर दिल भर भूस खोड़ी करते हैं रिश्वत लेते हैं पैसा बनाते हैं और इस चीज के लिए घूस लेते हैं आप सी फॉर्म मांगने गए 500 रुपए घूस दो तभी सी फॉर्म मिलेग आपकी कोई फाइल है इस मेंच पर है यहां से आगे लेके जानी है 5000 रुपए आगे से और आगे ले जानी है 10,000 रुपए वहां से कमिशनर के पास जानी है 30,000 रुपए सभी रेट फिक्स है वो 83 अधिकारी दिन भर खूस कोरी करते हैं शाम को वो इकठे होते हैं 5 बजे और सारा खीसे का पैसा निकाल के काउंट करते कितना इकठा हुला फिर उसको कमिशनर से लेकर और नीचे कारकून तक डिस्ट्रिब्यूट किया लगता है भारत में सबसे इमांदारी से अगर क अपना निकाल के रखा फिर उसको काउंट किया फिर अधिकारी के हिसाब से रिटिस्ट्रिब्यूट है यह भारत की रासधानी के सेल्स्टेक्स कमिश्वर के आफिस में हो सकता है तो छोटे-छोटे गाउं में क्या होता होगा सोचए ऐसे भूस और हराम और व्यापारियो को की ये जो सरकार कह रहे हैं और ट्ली आसेस्मेंट से ऐसेस्मेंट पर जाने वाला सिस्टम में शब्सेपार में और इसी में फ़साया है बहुत सारी द्याफारी गोंचको सब्सक्र है को मुझे को एकी तर्फ पलेते सैफ एसिस्मेंट हो गया मैंने लिगार दिकार आया तो आजिरा ये बताओ सेल्फ असिस्मेंट किये हुए को भी इंकम को सॉरी बैट कमिशनर रिजेक्ट कर सकता है अपने नए तरीके से उसकी जाज करा सकता है तुम्हेरे सेल्फ असिस्मेंट का मतलब क्या है कर दो कि इसके बार आमेशन अफ्टर्ण ऑफ्टर्ण ऑफ्रण जार्चार्ण पर्चेस नाश्य इस्टेट लेवल पर बिए इस्टेट लेवल पर ये तीम टर्नोबर टैक्स क्लाइञ और महाराइस्ट में मुझर ओफ और कॉंट्रेक्ट टेक्स एक्ट राइट वूज्ज एक्ट विट्वैट के साथ इत्ना हुआ जो बेजर है मैंने आपसे का सिए स्की कटम नहीं हुआ तोसबने किया प्रोफिश्टैक्स कपनी किया रोल कोतम नहीं किया अधिया जो करना चाहिए व chưa कि आромी एकार आस्कार क्यों लाओ तो शुख sectors are एक लाब वो बताते हैं आपको जो है न रिफंड मिलेगा सेट आफ मिलेगा एक लाब दूसरा वो बताते हैं कि यह जो इस्केट लेवल पे टर्नोवर टेक्स सर्चार्च आधी आधी थे यह हट जाएगा फिर कहते हैं ओबरॉल टेक्स बर्दन रैशनलाइज होगा तारकिक होगा प्राइस विल जर्णरल फॉल सरकार कह रही है मैं एक महीने का स्टडी किया है अभी एक महीना वाने जब से वैट आया लगबग एक महीने बाद किस-किस वस्तू की कीमत कितनी बढ़ी है करनाटिक और महाराष्ट दोई राज्यकावी में किया है कम से कम पंद्रे टक एदिघी 35 delivers गÂमत कीमते बुड़ी है जो भी वस्तू पर वैट आया है तो सरकार के इतना बड़ा जुत है कि कीमते कम होंगी कोई कीमत कम नहीं होगी सबी वस्तू की कीमत बढ़ी और कुछ वस्तू की कीमते तो इतनी पढ़ी है कि कोई सोच नहीं सकता जैसे किसान के काम आने वाली बहुत सारी चीज़ है जिन पर जिन्दगी में पभी टैक्स नहीं था उसके वैट आगया अभी किसान बॉखलाए हुए है कि इतना कीमत कैसे बढ़ गया महीने दर ने वह ऐसे कि उस पर वैट आ गया जैसे किसान के काम आता है ठेशर के एक एक अंग पर बैठ लागा लिए उसको पर जोड़ सब कीमत अब बोक्त लाते मुझे पूचते यह कीमत इतनी बड़ी कैसे है जिन्दगी में किसान की छोड़ी छोड़ी चीज है फावड़ा होगा ना फावड़ा उस पे बैट लगा दिया खुर्पी उस पे बैट लगा दिया तो जो जिन्दगी में किसान कभी किसी वस्तूर पे टैक्स नहीं वरा वो भी बैट में डाल दिया तो कीमत बढ़ नहीं है कम नहीं हो रही और यह जूट सरकार लगातार बोल गए और यह तो सबसे बड़ा जूट है ट्रांसपरेंसी बिले इंक्रीज अब बताऊंगा आपको और देर बिल भी हायर रिवन्यू ग्रोथ ताने सरकार को टेक्स कलेक्शन मिलेगा यही सबसे बड़ा सच है सरकार को जास्ती से जास्ती टेक्स मिलेगा सरकार की आवंद नहीं बड़ेगा यही सच है बाकि यह सब जूट है अभी दिखाता हूं कैसे जूट है इस्ट्रॉक्चर ऑफ एंडिया कैसा इस्ट्रॉक्चर है अभी हमारे यहां जो वैट आ रहा है वो सेंड नहीं आ रहा है ध्यान रखना इस बात का मैंने आपको थोड़ी दिर पहने का दुनिया के सब देशों में सेंड यह चाहिना में सेंड डेट श्री लंका में सेंड इंडोनेशना में सेंवेट है, फिलिपिंग्स में सेंवेट है, ब्राजील में सेंवेट है, मेक्सिको में सेंवेट है, जर्मनी में सेंवेट है, सब जगें सेंवेट है, भारत में सेंवेट नहीं है, इस्टेट वेट है, हमारा जो स्ट्रक्चर है, वो स्टेट वेट है, और इस सब के सान है यह मैं आपको पहले बता चुका है और सरकार नेक्स्ट और – यह मैं आपको बता दिय इसलिए आप इसमें ज्यान देने की ज़ह दरते मेंने बताए «एक एक शुडूल ए है जिसमें tax free goods है सबक्राइब से, शुडूल B है जिसमें 1% tax वाले है, शुडूल C है 4% tax है, शुडूल D है 20% है, यह शुडूल E है जिसमें 34% तक बैठ है, motor spirits जो मैंने आप से तोड़ दे पले लिपा, एक शुडूल F है जिसमें other goods है, जो इन में से किसी में नहीं है और अगले साल से एक नया शिडूल आने वाला है जिसमें 2,000 और वस्तु हैं फिर एक नया शिडूल आएगा 8,000 और वस्तु हैं टोटल साड़े 10,000 वस्तु होगा 2,000 साथ में ये सरकार का इनाउंस्मेंट है परिट है जो में आपको पहले ही बता दिया, एक परसेंट है, चार परसेंट है, वाह को साड़े है उसके बाद 20gebशंट ओधारिद 8,000 सीसस्ट ह basically विस्तो ही प्याह सब्सटर्पा है, वह बनौता ब्लूब और क्योंकि 75 अभी एक वाहइडा किया है किया 6,000 बपढ़े फिर उसके अगले साल आदा करके फिर पूरा कतम करेंगे बरोजा नहीं क्योंकि शराबी आत्मी जो होता है ना उसका बरोजा नहीं होता नेक्स अब देखिए यह तो बहुत ख़तरना के बहियां इसके एक पहले वादा चुपिए जब से नीचे जो होता है बांच बैचने वाले कुण पांच लाक से कमया पानपटी चलने वाले का धन्दा पांच लाक से कम है चाइब जने महने इन सबको रजिस्टरेशन करना पड़ेगा है वह जो ःती बाधिस बातने हैं अब हो as Check atau Registration कर ते वो तो विचारी पालक बेचने आती है बेचके चली जाती है दस-बीज रुपए अपना कमा लेती है लेकिन सरकार इतनी हराम दो रहे हैं उससे भी कह रहे हैं रेजिस्ट्रेशन कराओ क्यों कराना है इसलिए कि अगले समय में उन पे भी वेट लगाना है कारण क्या है इसमें बहुत ही खतरनाप प्रोवीजन यह एक सरकार जिस दिन चाहे उसका अधिकारी वेट कमिशनर टैक्स की रेट को उलट पलट कर सकता है जिस दिन चाहे एक सिंगल नोटिफिकेशन से गया कि उसको कायूं बनाने की नई दरकार नहीं है ज़रूरत मेये असेंब्ली में जाने की जरूरत में संसत से पास golf करने ज़रूह जिस दिन उसको मन में आया एक नया नोटिफिकेशन लाएगा और वो नोटिफिकेशन ये कहेगा कि अभी एक लाग रुपए से उपर के सब लोगों को वैट पे करना है अभी पाँच लाग किया अगले साल लाग करने वालों को सब को वैट पे करने हैं फिर हजार लुपए किया तो तो फिर क्या तो आपने कानूर का उल्लंगत किया ऐसा माना जाएगा और उस पर दंड कितना उसके प्रोवीजन क्या है तो अगर रेजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको कम से कम दो हजार रुपए दंड कोई राज्य में दो हजार है कोई राज्य में एक हजार ह कहीं नहीं है 2000 से ज्यादा कीं नहीं है तो कम से कम 1000 से 2000 ऊपर के बीच अजफ में दंड और जितने दिनain पिशीयरिस्ट्रेशन नहीं करेंगे उतने दिन प्रति दिन के हिसाब से और टप कोई राज्य दो सो रुपए प्रति दिन कोई सौ रुपए प्रति दिन ऐसे ऐसे दंड और अगर दंड नहीं भरा तो मान दो आपने रेजिस्ट्रेशन भी नहीं किया पेलंटी लगा वो भी नहीं भरा तब तब वेट कमिशनर आपको एक साल के लिए जेल भेज देगा है यह उसको अधिकार और जेल बेजने के लिए भी जो तर्म इस्तेमाल किया गया है रिग्रस इंप्रिजन्मेंट रिग्रस इंप्रज़ेंट वाग्व सर्ष्रंग कारावास सब्सक्रापर आपको मैं एक सरत भाषर में समझा दूर्थ समझ में आएगा भारत देश के क्रातिमीर विनायक दामदर सावर करको रिग्रस इंप्रसेंट हुआ था तो क्या था? उनको जेल के अंदर चक्की चलानी पड़ती थी जेल के अंदर उसमें बेल को निकालके उनको लगाया जाता था और कोलू चलाना पड़ता था ये तो racist imprisonment होता है अगर आपने registration नहीं किया है तो रिग्रस imprisonment एक साल के लिए इतना बड़ा क्राइम है और मान लो एक साल का रिग्रस इंप्रेज़न्मेंट होने वाला है आपको माहिती है कल्पना करो और आप भाग गए अप्सकॉंडिड हो गए तो तो आपकी पत्नी को जेड़े कि पत्नी को उसको इंप्रेज़न्मेंट कर सकता है एक साथ दुनिया के किसी कानून में नहीं अब भारत में भी सबसेखराब कानून है ना आई पीइसी 302 मरडर आप ने अगर किसी का मरडर किया है आई पीइसी 302 का केस सब्सक्राइब उसकेस में भी जसने मरडर किया है उसी को जेल होती है उसकी पत्नी को कोई छूativa ही नहीं सकता लेकिन इसमें अगर रजिस्ट्रेशन नहीं कराया जेन चलो एक साथ की और ये बात जब मैंने कहीं सारे मंत्रियों के साथ नहीं तो एक ही जवाद दिया हमने पढ़ा नहीं इसको कानून पढ़ा नहीं है और कहते हैं हम इसका संशोधन करेंगे बाद पहले से अगर तुमने पढ़ाने तो कानून क्यों लगाया इतनी जंदी क्या थी अमेरिका डब्लू टीओ साइन करने के बाद भी बैट नहीं लाया तो तुम को क्या गरज पढ़िया बैट लाने की तुम धगड़ा कर सकते हो डब्लू टीओ में कि अमेरिका लाएगा तब हम फार उख्यारण कातला कंषाट वाजबि लो टो तो है जोटीओ ऐसड़ें चालर फस चोटी चालनी वाले पानी पूरी बीजने वाले चाई की प्वकिल ने वाले wide be kitty ओने करने वाले इनका क्या होने वाला है कोई आहरा अफिसर कैगा रेजिस्ट्रेशन दिखाओ, क्या रेजिस्ट्रेशन, अच्छा चलो जेम, एक साल की, वो कहेगा साहब, एक साल की जेम, अच्छा दस हजार उपर लाओ, पचास हजार, you have to convince him, लाओ पचास हजार उपर, एक जार उपर, तो इससे क्या होगा, ट्रांस्परेंसी बढ़ रही है, हाँ, बढ़ रही है, कैसे, पहले वो चुपचाप लेता था, अब सीधे ड़केती डालेगा, इसकी ट्रांस्परेंसी बढ़ रही है, पहले जो चोर थे न, वो साब ड़केत हो जाए, सीधे बुंडागर्दी करके आपकी जेम से निकालेगा, और ये जो छोटे-छोट विचारे धंदे करने वाले, ये इतने गरीब भुले वाले मासूम होते हैं, कोई भी इनको हड़का लेता, पुलिस वाले तो आप देखते हैं, कैसे हफ्ता बसूली करते हैं, अब पुलिस वालों के साथ ये बैट आफीसर हफ्ता बसूली पे लग जाएंगे, सड़के किन और कोई भी कुछ धंदा कर रहा है वह आएगा रजिस्ट्रेशन दिखाओ रजिस्ट्रेशन नहीं है लाग पैसे नहीं तो तुम्हारा सामान जबती करता है यह सब भरांपोरे अब शुरूरों की इस देश्ट छे वाइने के बाद नवंबर दिसंबर से यह सब आपको अप है बता देता हो व ogóle जाता है कि आप और पांचL中国 करते तो आपको टैक्स तो नहीं लेकिन आपको रिड़न करना कंपोल सरी से भ्रेंट हूंपल स्रीकिंप सबस्राइब होने अगर में करते हैं तो अभी रिटर्न क्मपल सरी है ऐसे ही वैट नउन करना कंपल सरी हुआ है हर भाजी भाजी बेचने砪 को चाय का धंदा करने रुचर्ण करना है अब ही रिठर्न क्या वता होता है मैंने एक आफिसर को पूछा वो तो कभी शाला में नहीं गया और इंदुस्तान की हराम गोर सरकार 58 साल में सबको सिक्षान नहीं दे पाई इसमें हमारी क्या कमी है सरकार की कमी है हम तो साड़े साथ लाग कोटी रुपए हर साल तुमको टेक्स देते हैं तुम्हारी हराम को रही है कि पूरा देश 100% रिटरेट नहीं हुआ वो रिटर्न कैसे फाईल करेगा तो उसी में एक प्रोवीजन है कि वो चार्टिड इकांट कि बद्द से रिटर्न फाईल करें है कि टेक्स कंसंटेंट की मदद से रिटर्न फाईल करें अऔर चापड़ी णिचार्ट का गंदां अभी पर कंदो आ है लेकिन इससे तकलीफ है कितनी होने वाली है उसका अंदाजाद ना सरकार को है और ना उस व्यक्ति को है जिसके ऊपर यह आने वाले तो आप टेक्स भले मत दीजे रिटर्न फाइल करें और रिटर्न फाइल करिए माने कानूनी कारिवाही पूरी करिए और रिटर्न फाइल करने के लिए आपको हर चीज लगेगी जैसे इंकम टेक्स रिटर्न फाइल करते हैं तो आपको सब कुछ देना पड़ता है आपकी विक्तिरी कुल कितनी होई आपके कितना कमाया है बले आप टेक्स ने बरना है लेकिन आपको बताना पुड़ेगा माने आपकी सारी इंकम सरकार की नजर में हैं और वो नजर में रखने का एक ही उद्देश है आज नहीं को कल सरकार उस पर डाका डालने वाली है कुछ भी इंकम छोड़ने वाली नहीं है आपके हाथ में नेक्स्ट यह थोड़ा टेक्निकल प्रोवीजन है सरकार का एक वाइट पेपर आया उसमें जो लिखा वो सभी राज्य सरकारों ने कानून बना दिया इसमें कानून क्या है कि जो इस्टॉक ट्रांसफर है कोई भी इस्टॉक ट्रांसफर उसमें टेक्स नहीं है क्योंकि वहां सरकार के एक finance Director को पूछा एकस Comment 이번 को ये आपने ये जो बाइना इसमें क्या सूच के बाद हो है तो दिगो राजी वह सच्छी बात यह है कि ये संब विदेशी कंपनियों को फायदा पहुंचाने के लिए चाल विदेशी कंपनी वो फाइदा कैसे पहुंचेगा मैं आपको एक उधारन देता हूं बाटा का नाम सुना एक परदेशी कंपनी उसकी दुकाने सब जगे हैं ठीक है अब बाटा की दुकान रिटेल शॉप है और उनकी फैक्टरी कलकत्ता में है आगरा में है कानपूर में तो इस्टॉक ट्रांसफर हुआ तो वैल्यू एडिशन नहीं हुआ तो टैक्स में नहीं है मारे बाटा कंपनी को टैक्स पे नहीं करना पार है वो अपनी दुकान से जब जूता बेचेगा तभी एक बार देना है और वो इस्टॉक ट्रांसफर की परिवाशा क्या है आपकी फ उनकी तक्लीफ यह है कि उनके पास ना तो फैक्ट्री है ना अपनी दुकान है बहुत सारे भारतवासी तो सब काम करते हैं और करते हैं उनकी अपनी कोई दुकान नहीं तो उनको दूसरों की दुकानों से माल बेचना है तो मानें उनको तो उच भी करना है तो उसमें वैल कि यह एक टेक्निकल प्रोवीजन है डेट का उसमें चक्कर है कि जो जो दिन से कानून लागू होगा उसके हिसाब से वह सब वह इतना इंपोर्टेंट नहीं है फिर इसके बाद कंपोजीशन इसकी में कंपोजीशन इसकी में बहुत बड़ा फ्रॉड है इसमें बहुत बड़ा फ्रॉड है जिनको कंपोजीशन की सबसे ज्यादा आवश्यक्ता है उसको ही उसमें से डिलीट कर दिया है इनको कंपोजीशन इसकी में बिल सकती और जिनको कंपोजीशन इसकी में बिल सकती उसकी लिस्ट में बता हूँगा अभी थोड़े तो आपको पता चलेगा कि फिर मिलेगी किसको पूरा व्यापारी वर्ग जो इस देश में है उन में से मात्र एक टका से भी कम लोगों को composition scheme का फाइदा मिलेगा बाकी किसी को भी लेकिन वो fraud करके फसा जरूर लिया आपको composition scheme के नाम पर बहुत व्यापारी कहते हैं हम बैट पर नहीं जाएंगे हम तो composition में चले जाएंगे उनको मालूब नहीं है कि उनमें से बहुत लोगों का business composition के बाहर है क्या क्या business है जिनको composition का फाइदा नहीं मिलेगा उसकी एक list में आपको थोड़ी देवरा बताऊंगा composition नहीं मिलेगा manufacturer को composition scheme का लाब नहीं है importer है composition का लाब नहीं है distributor है उसके बाद wholesaler है नहीं है फिर क्या बचाना है only retailer और retailer में भी उन्होंने define कर दिया है कि जो retailer resell नहीं करेगा उसी को composition scheme में जाने का रास्ता है मुश्किल से आधा टका व्यापारी बचेगा इसमें बाकी सब आने वाले तो इसलिए इसका लाब कोई जादा किसी को नहीं है लेकिन जादा व्यापारियों को सरकार में फसाया यह composition scheme देखें नेक्स्ट अभी देखिए एक मिनट भाईया फिर से वापस लाएं देखिए इसमें कुछ और लिस्ट है पीचे अगर होटल चलाते हैं रेस्टोरेंट चलाते हैं खाने प्यूने का सामान की वेवस्ता इटिंग हाउस इटिंग हाउस यहां पोचलते हैं महाराश् इतने सब लोगों के लिए सेपरेट स्कीम करनी है कंपोजिशन की अभी तक आई नहीं है कह रहे हैं कि हम करें लेकिन उसमें भी कोई इफ और बट लगाई है और उसमें फसाई है नेक्स्ट यह तो बेकार यह आपके काम कर नहीं क्योंकि आप में से कोई इस कैटेगरी में नहीं आता होगा पर कॉंट्रेट में अभी देखिए और ट्रॉल एंट्री कोई टेक्स नहीं किया अभी एक सबसे खतरनाक बात जो होने जा रही है इस देश में 6 महीने के बाद महराची क्या होगा यह वैट के अधिकारी जितने भी नैशनल हाईवेज है इसके टॉप सब अधिकारी का हो जाएगा उसमें से अगर आपके पास 19 है एक कम है तो आपकी लॉरी और ट्रॉक जब्त कर लिया जाएगा और वो वैट अधिकारी का हो जाएगा उसमें जो माल भरा हुआ है वैट अधिकारी चाहे तो उसको निलाम कर सकता है चाहे तो बाजार में बेज सकता है आपके उपर दंड लगा सकता है आपको जेल करा सकता है और तो ट्रक जिस व्यक्ति का है उसको जेल करा सकता है मेरा ट्रक है आपका माल है आप तो मालिक हैं मालके मैं तो ट्रक ओनर हूँ मैंने तो भाड़े पर ट्रक दिया है लेकिन डॉकुमेंट्स अगर नहीं है मेरे पास तो ट्रक मालिक भी जवाबदार है वो भी जेन जाएगा अब इसमें मुश्किल क्या होने वाली है मैं बताऊंगा आप कहोगे यह इतना सक्ती से लागू करेंगे नहीं करेंगे वो मैं भी जानता हूं इसमें धंदा करेंगे दंदा कैसे करेंगे पुलिस वाले क्या करते हैं ट्रक वाले को रोकते हैं क्या करते हैं 10 रुपए दो 20 र और आपके पास जितना ज्यादा संबेदनशीन सामान है उतनी बड़ी रिश्वत मालेगे संबेदनशीन से मतलब आप दूद का ट्रक बरके लेके जा रहें कलपना कर और दूद जो है न हाइली परिशेवल आइटम है थोड़ी भी देर उभी तो फट जाएगा आपको मालू है कि इसने अगर ट्रक रोग लिया दो पांच घंटे खड़ा कर दिया मेरा तो एक लाग रूपर का नुक्सान तो रश्वत उतनी ही ज्यादा भाई पचास जार दे दो अगी ट्रक छोड़वाना अगर माली जिए भाजी है उसमें और भाजी है जो जन्दी खराब हो सकती हैं तो उसमें ज्यादा रिश्वत जितना ज्यादा संवेदंशी माल रिश्वत उतनी ही ज्यादा तो अभी बड़े-बड़े हाई-बेस पर आपको जो पुलिस के करमचारी घूस लेते रिश्वत लेते मिलते पर आई जाते हैं वह अब मिलकर वैट आफिसर्स के साथ यह दंदा करेंगे और हर ट्रेक ओनर को ट्रक बेजते समय एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा मैं आपको एक सर्ण लगान से समझाता हूं मुंबई से आपने दूद का टेंकर भरके कल्पना करो नाकपुर भेजा तो यहां पहला जो एंट्री वो आएगा चेट पॉइंट 900 किलो मीटर कवर करने का टाइम 20 घंटे कल्पना करो एवरेज तो लिख देगा कि 20 घंटे में नाकपुर आपको पहुंचना है ठीक है अगर 21 घंटे में पहुंचे तो आपने कानून का उलंगन किया और नाकपुर वाला दंड लगाएगा यह है आप सोच रहें कितनी अधिकार शाही बढ़ने वाले आप ट्रक लेकर निकले 20 घंटे का टाइम फिक्स कर दिया उसने नाकपुर तक अब 21 घंटे हो गया 22 घंटे हो गया 23 घंटे हो गया ट्रक कही खराब हो गया पंचर हो गया कुछ हो गया देन यू हैव तो कन्वि अब करो तो अच्छा उसका सर्टिफिकेट दिखाऊ तो जूट बोलता है तुमको 20 घंटे का टाइम बिला ता 21 घंटे में आया एक गंटे का तुमने जादे समय लगा पेहनेंटी तो कानूर का उल्लंगन हो गया अब उसमें वो क्या करेगा सीधे सीधे से भूस मांगेगा और निश्वत मांगेगा और कुछ नहीं करेगा यह वह भी जानता है ऑफीजर की सब ट्रक वालों को लेके थाने पर नहीं ले जा सकता वह भी जानता है लेकिन उसको बीच का रास्ता मालूगा तुमको मैं पूमेंट्स की 80 कॉपी लगेगी कम से कम बैने हिसाब जोड़ा उसका मुंबई से नागपूर अगर वो जाता है तो 80 बूत बनेंगे पूमबई नागपूर के बीच असी बूत पर एक कॉपी देनी पड़ेगी और वो कॉपी में टेक्स इंपॉइस चाहिए टेक्स आइडेंटिफिकेशन नंबर का सर्टिफिकेट चाहिए माल जो भरा हुआ है वो कहां से खरीदा है उस पार्टी का पूरा नाम पूरा पता फ उसका चाहिए टोटल बीस डॉकुमेंट्स चाहिए एक भी कम तो कानूं का उलंगन और जेल एक साल की नहीं तो माल जप्त करो नहीं तो पैनेटिफिक इतनी खतरना क्योंस्ता हम मैं आपको दूसरा एक उधारण देता हूं यहीं यूरों के कोई भी देश में महाराग जी एक देश का माल दूसरे देश में जाए जर्मनी का फ्रांस में आए फ्रांस का स्वीडन में जाए स्वीडन का स्वीडन में जाए कहीं रास्ते में कोई वैट ऑफिसर कभी ट्रक को हाथ भी नहीं दिखा सकता रोग भी नहीं सकता चेक करना तो दूर की बात है कोई नहीं क यांád चेते ये कैनल श्रेघ never पहुते परोटेंगों से allowingaho पिरिए स्टेजर्य करोर्मत चलए बेल्जियम और जायों में और और मुझे कि सरकारी और क्योंकि नए बूत उनने के लिए फाने खरचा में यह तो कुछ पालाँ इसंड़ने मताइं 50 वह करांगी तुमको दो टका देंगे, तीन टका देंगे या एक टका देंगे, तुम आपको यहां बैट देंगे और टोल बूत वाली समी प्राइबेट पार्टियां हैं, वो डर के वाले बन से ही सरकार को सरिंडर कर देगी, हाँ जी, आप बैट दो हारे से, इसमें सिर्फ हैरानी होने वाले हैं, और कुछ नहीं है, नेक्स्ट, नेक्स्ट, अभी देखिए इसमें एक बहुत इंट्रस्टिंग बात है, अगर आपके पास BST नंबर है, बॉंपे सेल्स टेक्स का आपके पास वो जो नंबर है, तो आपको नया रिजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं ह माहिती के लिए अगर आपके पास BST का नंबर है, पहले से आप बिसनिस करते हैं, तो आपको नया रिजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है, एक बात, लेकिन उसके आगे, लेकिन अगर वेट कमिशनर को लगता है, तो वो आपको नोटिस दे सकता है, और नोटिस दे स सब्सक्राइब आपको कह सकता है कि आप मैं सबती है नेग्स कर अभी इसमें रिटर्न Will खालने कंतों कुछ लोगों तो سाल में चार बाज वर ताइसी करना है है कि इतना ज़्यादा तकलीफ और ने यह लिए कि साल में एक बार करना है साल में तीन बार करना था कुछ लोगों को साम दो बार करना है कुछ लोगों को साल में हर भी निगा कि अब है ca इग्जामिन करेगा नया किसी को जिम्मेदारी देसकता है, चेक करो, कोई कमेंट भी बिठासको। उसको सारे अधिकार है, तो फिर ये सेलफ असेस्टमेंट का मतलब करेखा। कि ये इतना बड़ा फ्रॉड क्यों करने सब्सक्राइब एक तरफ कहती है कि सेल्फ असेस्मेंट वाना है दूसरी तरफ कहती है कोई भी अधिकार उसको है क्रॉस चेक करने का री चेक करने का और यह सब करने का नेक्स्ट अब देखिए इसमें कमिशनर क्या क्या कर सकता यह मैं इसमें बताएं यह मैं हवाद भी आपको पहले बता चुका हूं कमिशनर को महारास्ट सरकार के कानून के तहट चंपल अधिकार करनाटक कानून के तहट 108 अधिकार मद्रदेश कानून में 150 अधिकार कि जहां जहां वẹट्ट के होगा अलग लग राज्चों में अलग अलग अलगा लिकार महाराश्च में 56 राट्थ हैंешT library सभिलं अगको एक साल की जह फैज़ना दूसरा आईफिश लाइट ko साफंपत्ती के जन्वाम चल्ज़व संपत्थीMe kia है झाल संपत्थी गाड़ी है फेस कूटर मोटर साइकल कार है आपका एककांट आपके बेंक में ओं करने का दिकार कमिशनर को हैं अचर्ट संपत्थी में घर हैं मंगला है खेत खलयान है वह सबी जक्त करने का अधिकार कमिशनर को है और ना सिर्फ जक्त करने का अधिकार है बल्कि उसकी नीला भी कर देने का अधिकार के इतने राइट्स है और ऐसे ऐसे 56 अधिकार है कि मैंने आप दोगानों लॉरी को रोक लेने का लॉरी के सामान को चप्त कर लेने का ट्रक अरिकार कमिशनर को हैं महाराश में ओर अन्में करनाड़त को एक 108 अरिकार उनमें यह से भी जाड़ है În गौह जोरिपा कहई भी ne ज़्यादा अलग-अलग मिनताओं के आधार पर यह कानूट बनाया है जिसमें सबसे ज़्यादा परेशानी आएगी इंटर इस्टेट ट्रेट करने वाले आपका बस्तू आप मगाते हैं दिल्ली से सब्सक्राइबारे परसेंट है वोई बस्तू यहां बेज रहे हैं उस पर हमोजिनियस हुआ नहीं सब राज अलग-अलग तरीके से अपने अपनी डबली अपना राग बचा इसमें बहुत तक्लीफ आएगी इंटर स्क्रेट करने वाले हैं नेक्स्ट हाँ अब देखिए एक इंटरस्टिन बात बजाता हूं आपको कि अगर माननीजे आप टेक्स ज्यादा पे कर दिया गल्ती से आपसे गल्ती हुई आपने टेक्स ज्यादा भर दिया होता है 10,000 पर या आपने 20,000 पर दिया तो आप शिकायत करेंगे आपने ज्यादा टेक्स करेंगे अगले सार अगले साल जब आप टेक्स बरें तो उसमें 10,000 कम बरना बापस नहीं देगा अब इसका उल्टा है अगर आपने टेक्स कम बरता है और आपने 10,000 परा तो अगर कम बरा है तो कमिशनर उस पर आपसे व्याज लेगा और पैनल्टी अलग से लेगा और ब्याज कितनी है हमारा जी दो प्रतिशक परमंद दो प्रतिशक प्रतिमाह जो सूद खोर लेते हैं वो ब्याज किदर है दो प्रतिशक साल का नहीं महीने का सौ रुपए पर दो रुपए हर महीने आपने जादा दे दिया सरकार वापस करने को तयार देगे एड़िस्ट करेगी आप से कम आया है तो पैनल्टी भी लेगे और ब्याज सहित पसूरेगे और किसी केस में मान लीजे आप कमिशनर के खिलाफ ट्रिब्यूनल में गई कोई मामला ऐसा बना जिसमें आपने आरपार की लड़ाई लड़ने का तैय किया कमिशनर के खिलाफ आपने केस किया चांस की बात आप ट्रिब्यूनल में जीत गई कल्पना करो आप जीत गई कमि प्रोवीजन बना दिया है इसमें वह यह कि आप हाइप में अगर जाना चाहते हैं कि इसको लेकर तो हाइप सबसे पहले यह कहेगा कि आपका जितना टैक्स से पहले भर दो कि आपका मुकत्मा सुविकार किया जाएगा सुनवाई के लिए कैसी ही एटमेट नहीं होगा जब तक आप निभर देते आपने वालीं दिया के तीन साल विकदिए चला तीन साल में आप जीत गए और सरकार हार गई, कमिशनर हार गया, तो जीता हुआ आपका पैसा मने रिफंड मिलता चाहिए, वो भी एड़िस्ट है, और अगर आप ज्यादा कुछ करेंगे, तो सरकार आपको वापस करेंगी, लेकिन सिंपल इंट्रेस्ट के साथ, वो इंट्रेस्ट है, फाइप हराम, और आपसे लेगी, दो परसेंट प्रति महीना खीचेगी, ऐसी हराम खोरी इसका लेगी, सबसे अगर दुखी बात है, अपने ही राजा, हमारे साथ इस तरह की हराम खोरी करेंगे, बाहर वाला कोई आके ये करें, तो एक बार को दिल गवाही देता चलो, बाहर वाला है, लूट करने के लिए आया है, यही दंदा है उसका, हमारे द्वारा चुना हुआ, सरकार ही हमारे साथ ये हराम खोरी करेंगे, और ये हराम खोरी हो गई, उसका एक ही कार्य है, जो महाराजी ने का न, सब सो रहे है, पूरी पार्लेमेंट सो रहे है, लोगों की तो बात कालूला रोगे, नेक्स्ट, इसको छोड़ दो, यह मैं बता चुका, नेक्स्ट, अब दिखिए, एक चीज और बता, अगर आप धंदा करते हैं, रिटेल बिस्नेस करते हैं, बुकान चलाते हैं, तो आपको जो कैश मिमो देंगे, अब तो कंपल सरी है, दस पैसे का भी माल बेचेंगे, तो आपको कैश मिमो फाड़ना है, रसीद देनी है, डॉकुमेंट देना है, उस पे क्या-क्या चीजे लिखनी है, वो जड़ा देखिए, सरकार कह रहे हैं, बहुत सरल हो जाएगा, अभी कैश मिमो पे मारत जी बीस माहिती देनी पड़ेगा, एक कैश मिमो प जो टेक्स इंवोईस मिलेगा ना, उस पे जो शब्त लिखे हुए हैं पूरे के पूरे और जो नमबर है आपका, वो, दूसरा, डेट ओफ इंवोईस, तीसरा, रेजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट नमबर, चौथा, जो पर्चेजर है, उसका नाम एड्ड्रेस के साथ, मैं मेरा पता, सेवा ग्राम आश्रम बरदा, फोन नमबर 28441, सेल नमबर ये, इमेल तो ये, अभी इतना, मुझे पचास पैसे का पैन लेना है आपसे, बरो ये सब, अभी आप धंदा करोगे कि वो भरते बैठोगे कैश्यों, अब 20 माई भी ऐसे, ये सब बर नहीं है, अब मा और दस ग्राहक आगे, एक साथ कुछ है, अब सब का भरते बैठोगा, मैंने इसको भर के देखा, एक ग्राहक का भरने में कम से कम ढ़ाई से तीन मिनट जाता है, अब पांच ग्राहक खड़े हैं, तो ढ़ाई तीन का तीस मिनट तो गया, उतने में एक ग्राहक कहेगा, अर गही गही में होता, लाओ लाओ, जल्दी लाओ, जल्दी लाओ, मुझे ट्रेंट पकड़नी है, बस पकड़नी है, अब आप गरते हैं, तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा पता क्या है, क्या मतलब तुम्हारा फूर नंबर क्या है, सेल नंबर क्या है, वो विचार कहेग यहां कर इतना जखनाजस्थे उसर है और यह करने का एकि कारण महाराजी व्यापारियों पर सरकार को बिल्कुल वरोसा नहीं उद्वागउगपति और बिल्कुल बहुत रहाने ये सरकार कि नी भराम produits प्रेल में विद्वी इस फोट के देखो जितने व्यापारी और उत्योग पती हैं सब के सब भोकट में तुमको टैक्स एकठा करके दे रहे हैं। क्योंकि टैक्स देने वाला तो मैं हुगरा आप हैं और सरकार के खजाने में भरने वाले आप हैं माने भारत की सरकार को भारत के खजाने को बिना एक पैसा लिये हुए सेवा देने वाला वर्ग है व्यापारी वर्ग हर साल साड़े साथ लाख कोटी रुपए जो टेक्स भरता है सरकार के खजाने में यह तो व्यापारी लोग देते हैं, एक पैसा भी सरकार से बगार नहीं लेते हैं, उस व्यापारी के उंपर इतना अप्तिया चाहिए, जो भोगट में आपको सर्भिस दे रहा है। वरना सरकार की वकात नहीं है टेक्स कलेक्ट कर सके अगर व्यापारी सरकार से असयोग करना शुरू कर दे महाराज जी सरकार एक मिलिट में गिर जाएगी इसमें दम नहीं है टेक्स इकटा करने की पूरा इंकम टेक्स डिपार्टमेंट पूरा सेल्स टेक्स लग जा तो वैट कलेक्ट नहीं दर सकता इस देश्म से यह तो व्यापारी वर्ग है उद्योग पती वर्ग है जो बिना एक पैसा लिए चुपचाब अपनी सेवा दे रहा है सरकार को सका धंदुवाद करना चाहिए उसको प्रणाम करना चाहिए बजाए सके सरकार उसे को वह America कि इस बात का मुझे दरत बीना एक पैसालियों को साड़े साथ लाझ कोटी रुपय हर साल सरकार के खजाने में जमा होता है और सरकारी विभाग का प्रदानमंत्री एक बार ये बोला है कि मेरे पास जो टैक्स का पैसा आता है उसमें 85% लीकेज होता है लीकेज कहा होता है पैसा जमा होने के बाद माने टैक्स कलेक्टर आफिस से लेकर प्राहिम पिनिस्टर के आफिस के बीच में 85 परसंट लिएक होता है मने ब्यापारी और ग्राहा की इमांदारी इसे पुरा पैसा सरकार को दे देता है लीएक जो है सरकार के system में ये बात राजी फ़ांदी ने कही थी किसी और ने ने कही थी और उसने का कि लीकेज इतना जवर्जस है कि मैं एक रुप्या वापस अगर देता हूँ खर्चा करने के तो बंद्रे पैसा ही खर्च होता है इतना बड़ा लीकेज इस सिस्टम में हूँ और वो सरकार अपने को हराम खोर ना माने सामने वाले को हराम खोर कहें जो बिना एक पैसा लिए साड़े साथ लाग करूर रुपए खजाने में उसको जबां कर रहा है तब मैं व्यापारी उसके कहता हूँ कि अभी कितना बरदाश्ट करूर लिया एक सीमा होती है ना सहन करने की एक सीमा होती है अब तक आप 58 साल से गालियां खाते आए टेक्स ऑफिसर की चोर बेइमान लुच्चा लफंगा जो भी कुछ उनको कहना था वो सब उनके उपर 58 साल में कितने जूटे-जूटे केस बनाएं मैं तो उनकें टेक्संगेंस टेंट और सेट एटा रहता हो सौ केस अगर माहराजजी करता है डिप्राट्मेंट तो 98 में डिपांटमेंट ठांट वभी जी जिरींट बारियां इसको वह जीड़न होते हैं होते हैं नई तो जीटता क्यों नहें है डिपार verse 2 1 BETH 2 परसेंट है 2%, 3% की मेरा दोस्ता इंकम टेक्स कमिश्रों उसको पूछता हूं तो साह्पे सब्सक्राइब है और Sangetin अब करना ह aux new cents कैसा रात केदो वज़े आपके घर में भुष जाना सोते हुए लुगां को उठा देना कैना सब बाहर जाओ आपका cash box check करना जोईरी box check करना आपके गते के नीचे कुछ कि अंदर चुपा हुआ है उसको फेक देना आपके रसोही में घुष जाना रसोही में जो आपका आटा रखा हुआ है कि यहुका उसको उलट देना दाल के डिब्बय को उलट देना इस तरह का यूसेंस इस देश में करते हैं यह सब टेक्स ऑफिसर और आप सब खामुश होंके बरदाश्ट करते हैं यह इसलिए हो पार है कि आप खामुश होकर बैठे हैं तो उसको और हिम्मत पढ़ रही है और हिम्मत पढ़ रही है जिस दिन इक दुस्तान के व्यापारी और सबसे ताकत पर अभ्यान चल जाए उत्तर प्रदेश के बारे में बहुत सारी माहिती आपको है लेकिन एक माहिती में आपको दे दू कि व्यापारियों में सबसे ज़्यादा एकता अगर कहीं है तो उत्तर प्रदेश हुआ हमने बैट के खिलाब अभियान शुरू किया उत्तर प्रदेश में पहली समा वराणसी में हुई उसकी वीडियो सीडी बनी एक हफ्ते के अंदर 40,000 सीडी डिस्ट्रिब्यूट हो गई पूरे उत्तर प्रदेश में विदिन वन वीक सबको माइदी हो गई कि बैट में इतनी ख उत्तर प्रदेश में सबको मार पड़ी इंक्लूडिंग सल्मान खुर्शीत जैराम रमेश जो प्राइम मिनिस्टर के खास आत्मी है यह जब बैट के समर्थन में सभा करते तो जूते इको मारे लोगों मूं काला कर दिया कपड़े पाड़ दिया भात बहुत है और हमत नह मुझे हैं कि व्यापारी उम्हें एक ताजबर दस्ट है और जब व्यापारी में एक वहते हैं तो बीजेबी कॉंग्रेस ब्स बूल जाते हों तो बीजब्स का कुछनिंग अभी आंभी यह व्यापारी है अभी उतयोग पतिय हैं पहले हम आमारा काम करें उनकी एक ताने ऐसा चमद का दिखाया कि उत्तरप्रदेश का चीफ मिनिस्टर मुलाइब सि वियालाफ पिछ़े संद्र बैट लांगा बैट लाँगा घ्ला अब कहता है मैं बैट नहीं लाओंगा कान पकड़ता बैट नहीं लाओंगा और ये कहता है कि जब तक व्यापारी हां नहीं करें ये तब तक वैट नहीं लाओंगा तो आप अगर खड़े हो जाओं तो क्या हो सकता है मैं उसका इक उधार दे रहता है उत्तर प्रदेश में यह हो सकता है तो महारश्ट में भी हो सकता है और मारजी उत्तर प्रदेश के व्यापारी संग ने क्या किया उन्होंने पूरा महांडल बना दिया सबसंग एक साथ एक प्लेटफॉर्म पे आए उन्होंने स्टीकर बनाए स्टीकर दुकान भी लगा दिये और हर स्टीकर में लिखा है सावधान कोईबी बेट आफिसरों कि अंदर प्रभेश मतर है नहीं तो आप लिखा है 404 इस उल terror का करंट लग सकता है वह साथ लिखांस सुस्सिघर给 आप मेटर को है साथ फिर दूसरा स्टिकर दूसरा स्टिकर क्या है अगर किसी टेक्स ऑफिसर को कोई प्रॉबलम है तो व्यापारी महामंडल के अधिकारी को लेकर आए तो दुकान में गुश सकता है अगर्वाइस छूना नहीं दुकान के दरबाजे पर चड़ना नहीं कुछ भी हो सकता है कि एक दो बार क्या हुआ यह अधिकारी तो थोड़े से होते हैं पुलिस को लेकर गए वहराइच में हुआ वहराइच तो बहुत चोटा सा गाव हो वहां तो कुछ वेट अधिकारी माने टेक्स ऑफिसर माने सेल्स टेक्स ऑफिसर पुलिस के साथ घुज गई व्यापारी उन अधिकारी जेल करें सब सस्पेंड वो उस दिन से अभी अधिकारी ऐसे ऐसे काथते हैं वहां अधिकारी अगर सर्च करने भी आया है तो जब तक व्यापारी महां मंडल का कोई अधिकारी उसके साथ नहीं है और उसके पास लिखित उसका आदेश पत्र नहीं है घुस्रे मारते हैं बुरी तरह सब्सक्राइब और पीटने के लिए उन्होंने क्या रखा हुआ है ऐसे हथियार रखे हुए जिन से अंदर चोट आती है बाहर नहीं बिखते हैं ऐसे अधिया जैसे होकी होकी स्टिक से आप जब पीट होगे तो बाहर कुछ नहीं देखेगा अंदर पाउं टूट जाएगो होकी से बीटेंगे और वो मोटा डंडा होता ने जिसको घुमाते हैं ताकत लाने के लिए वर्ज वो डंडे से मांते हैं वो होकी से पीट थे चाकु छुरी नहीं चलाते हैं उसमें तो बाहर से देखेगा और फूप पीटते हैं फिर जाके फायार बाहर करते हैं कि फिरा अधिकार ओसा तो चोड़ी जिन करने के रादे से अभी अधिकारी सब खाफ देब और जब से यह हुआ अधिकारों ने का हम बैट नहीं लगा सकते मुख्यमंतरी ने पिर सरंडर कर दिया उत्तर प्रदेश को प्रदान मंतरी ने धंकिया कि तुम बैट नहीं लगाओगे तो हम तुम्हारा केंद्र का मदर बंद कर देगे तो उसने का वह मंजूर है मैं वैट नहीं लगा सकता है केंद्र की मदद नाय मंजूर है मुझे राजी चलाना है साशन चलाना है मैं वैट नहीं लगा सकता है पिर उत्तर प्रदेश को देखके पांच राज्यों में हिम्द आया राजिस्थान गुज्राद चत्पीस गर्ण अध्यप्रदेश जार्कंड इनों ने भी मना किया तीन और राज्यों में यह जागूत है आप भी अगर थोड़े जागूत हो जाएं तो यह जो लगा हुआ कोई भी कानुन अगर संसथ बनाथी है या विधानसवा बनाती है तो वही संसथ और विधान सभाए उसको वापस बीड को मैट यह चिहानगा आप संधम लटी के पर करने की सबसे बड़ी आपशुता है मैंने आप से कहा कि आपको टैक्स वरना है ये समस्या नहीं है समस्या दूसरी आपकी ग्रॉस इंकम और नेट इंकम दोनों टैक्स से मुल हो गई है और सरकार की नजर में है आप थोड़ा पैसा भी आप बचा नहीं पाएंगे माले धर्म के काम में अब आपका पैसा कम से कम जाएगा और धर्म के काम में पैसा कम जाएगा तो बंदिर और बंदिरों से जोड़ी हुई संस्थाएं ये सब सूख जाएगी और ये संस्थाएं सूखेंगी तो सच में सबसे बड़ा आगाद धर्म पर ही होगा जाने महाराजी एक बहुत संदर कि ख़ा है। धर्मस से मूलम अर्थमु कम 5 में अगर औरत ष्भ升 ठीक नहीं है तो भूखिलोग मंधिर नहीं बनाते और भूखह लोग भजन भी नहीं तो आर्थ जितना मजबूत होगा धर्म उतना फैलेगा अर्थ जितना कमजोर होगा भारत जब जब आर्थिक रूप से मजबूत था तो भारत की धर्म भजा पूरी दुनिया में फैलती थी भारत सोने की चुडिया जब था तो भारत का धर्म दुनिया के पचास देशों में गया बौद धरम गया, जेन धरम गया, सनातन धरम गया और जब भारत आर्थिक रूप से कमजोर होने लगा तो भारत का धर्म भारत में सिमट गया और विदेशी धर्म भारत में घुस गया ये इसलाम भारत में आया वही समय जब भारत आर्फिक रूप से कमज्वर कूद आपकाओ का धर्म तो सिमट गया विदेशी धर्म और हावी हो गया और दिरे दीरे हावी होता चला जारहा है और फोर हो ऑगे और हावी होने वला है एक स्लाइड में आपको और दिखाता हूँ, मैं चो आप सो कहा ना, international organizations are bet free, वो provision में आपको दिखाना चाहता हूँ, ये next, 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 वो सबसे important है, next, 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 िशा्यसलिग में दिखाना, ये एक अपटन हुआ झाल ही, ये एक इपड़ेप्यर स्लाइड है, WET means value-added tension, value-added tension, जो भी WET भरेगा, अभी सब्सक्राइब डाइबिटीज का पेशेंट होना उसको 100%, हर्ट अटेक आना 100%, क्योंकि टेंशन जितना जादा बड़ेगा, डाइबिटीज और हर्ट अटेक और स्ट्रेस उतने ही जादा पड़ेगा, इसमें एक स्लाइट छूट गया है, जरा इसके आगे करो, इसके आगे, एक स्लाइब, एक स्लाइब, पीछे, एक स्लाइब, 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 एक सरकार में हर राज्य में कुछ special economic zone बनाए अगर उसमें आपकी यूनिट है और वह कुछ भी बिक्री करती है तो वह वैट फ्री है हां 100% एक्सपोर्ट औरियंटेड यूनिट अगर आपकी है 100% तो वह वैट फ्री उसके बाद अब यूट आपकी यूट है तो वैट फ्री सेल वाई एक्सेटर वर्क कॉंट्रेक्स अबर्मेंट इपार्टमेंट इपार्टमेंट्स है एकिए नेक्स्ट लास्ट इस पेसिफाइड डिप्लोमेटिक अथोरिटीज एंड इंट इंट्रनैशनल औरगनाइशेशन इप्लोमेटिक अथोरिटीज इसक्या होती है पाकिस्तान का ही कमिश्णल अमेरिका का एंबसी यह सब डिप्लोमेटिक अथोरिटीज यह सभी कुछ भी करेंगे तो वैट फ्री है वो ठीक है क्योंकि हम भी उनके देश में कुछ करें तो वैट फ्री है लेकिन जो यह कोई देश में वेट फ्री नहीं हमारे ओर इंटरनेशनल और यह दो शम्दों को डाल देने से बहुत बड़ा काम होगा है कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले कहा कि सभी चर्च भारत में इंटरनेशनल और्गनाइजेशन है मने चर्च की सारी एक्टिविटीज वेट फ्री होगी वेट फ्री होगी माने चर्च किसी भी ऑप डॉकुमेंट पर कोई वेट कमिशनर कुछ नहीं कर सकेगा चर्च कुछ भी करें अठारे हजार करोड मंगाएं और भारत के लोगों को इसाइज बनाने के लिए बाट दिया होगी कमिशनर को मालूब है आपको भी मालूब है आप शिकायद करें मैं शिकायद करूं कुछ नहीं होगा क्योंकि वो वेट कि इंटरनेशनल और्गनाइजे सबसे वड़े किया है लाखो वीजा है वीजह हर साल वहाँ आते हैं और 90% उसमें होते हैं रिजेक्शन के बाद पिफी संदर किरा है कि कभी वापस नहीं करते। मैंने पिछले साथ भारत ये हिसाब जोड़ा था जितने एप्लिकेशन भारत वासियों ने अमरीका में वीजा के लिए उन पर जितना फीस उन्होंने दिया 2000 क्रोड रुपए लास्ट ये और 2000 क्रोड रुपए टोटल टेक्स प्री इंकम है अमेरिकन इंबसी के अमेरिका की कोई कंपनी से भी ज्यादा नेट इंकम अमेरिकन एंबसी करती है इस देश को क्योंकि इंबस्तान में सबसे ज़्यादा पागलपन है अमेरिका जाने के लिए और अमेरिकन एंबसी हर साल दो साल में फीस बढ़ाती जाती हर साल दो साल में फीस बढ़ाती जाती ह एप्लिकेशन फीस करने में ही हजारों करोड़ रुपए नाश होती है सकते तो वो पूरी एक्टिविटी इंकम टेक्स फ्री है अब उसी से जुड़ी हुई कोई भी दूसरी एक्टिविटी बैट फ्री है माने उनकी ग्रॉस इंकम भी टेक्स फ्री है नेट इंकम भी टेक्स फ्री तो इसका मतलब क्या है उनकी सारी इंकम टेक्स फ्री है तो वो अपनी इंकम जादा से जादा पढ़ाएं और जादा से जादा उस इंकम का भारी देश में धर्वांतरण में इस्तेमाल करें मतंदरण में इस्तेवाल करें आप कुछ नहीं कर सकते हों का तो करेंगे और आप हाथ पर हाथ दर के मट करें यह सबसे खतरना पॉइंट है इस वैट को और आप जानते हैं अभी थोड़े दिन से हमारे देश में एक बहुत बड़ा अभ्यान चल रहा शंकराचारे के मट पर सरकार कपजा करने जा रहे हैं कांकोटी कांचीपुरम शंकराचारे जी के मट पर सरकार कपज़ा करने की पूरी तैयारी कर चुकी है और उसके लिए उनके खिलाफ चार्जिज लगाए गए हैं 2000 पेज की चार्शीट फाइल की गई है मैं शंकराचारे जी के मट में पिछले 6 साल से जात करें डोनेशन आता है कि पांच हजार करीव ओपर डोनेशन आता है शंकराचारे जी को एकवार मैं पूछा यह डोनेशन का मैक्सीमम इस्तेवाल कहां होता है तो उनका सबसे ज्यादा मैं इसका पैसे का खर्चा करता हूं उन गावन में जहां पर गरीब हिंतु इसाई बन कि उसमें उनका सारा पैसा खर्च होता है कि पांच हजार करोड हरसार भूं कर्च करते हैं वह ने इक दिन कहा शंकराचारी जी यह तो बहुत बड़ी लगम है जो आप खर्च कर रहें तो शंकराचारी जी ने ने तुमको मालूम है एसाई बनाने के लिए अठारे हजार कर वोड़ खरचोड़ा है आग। मैं तो उसका इकतिहाई दिए करना हूं तो वो करते क्या है गरीब आदिवासी विद्यार्थियों के लिए निशुल की स्कूल चलाते हैं और उन्हीं स्कूलों में भरती होने फिर हिंदू बनाते हैं और ऐसे 170 से ज़ादा इसकूल उनके चलते हैं तमिलनाडू, केरल, करनाटा कांधरा में और धीरे धीरे बढ़ा रहा है इसके बाद हस्पिटल चलते हैं उन हस्पिटल में निशुल्क चिकित्सा की जाती है ऐसे लोगों की जो गरीब हिंदू थे आदिवासी हो गए हैं लोगी शंकराचान उनके सामने कड़े अब आरपार की लड़ा ही हो गई है तो कृष्यल इंसिट्यूशन का असर जैसे ही बढ़ा मैंने सोनिया गांदी जिस दिन इस देश की सुपर प्राइम मिनिस्टर बनी उसी दिन से यह शड़यत्र शुरु गवा इसके लिए तरह त कि उप्रूब हो गये हैं उनको कैमिनेट मिनिस्टर बना के बिठाना शिबु सोरें चांट कि अठातर मुसल्मानों को शिबु सोरें ने जिन्दा जला दिया झारकंड में सबूत है अपराद सिंद्ध हुआ है चार्ज प्रूव हुए है लेकिन आज तक वो छूटा हुआ है क्योंकि सरकार में मंत्री बन के बैठे और अगर सरकार उसको अरेस्ट करें तो केंपर की सरकार गिल तो शुबू सोरें को मंत्री बनाओ उसको सुरक्षा दो और सालित हैं जैसे स्टार न्यूस पूरी तरह से अमेरिकन टीवी चैनल तीन महीने उसने शंक्राचारी के खिलाफ विश्वबंद किया सत्य उसके विपरीथ है शंक्राचार के ऊपर एक भी आरोप सिद्ध नहीं होगा जब सुप्रीम कोर्ट में मामला जाएगा सुप्रीम कोर्ट में ऑडर दिया है कि तमिल नादू में कोई निस्पक्ष नियाय नहीं मिलेगा इसलिए सारी मामले करनाटक में ट्रांसफर किय जाए उसी दिन जैललिता परिशान हो गई क्योंकि उसे मालूम है दूसरी किसी अदालत में सिद्ध नहीं होगा एक दिन सुप्रीम कोर्ट में शंकराचार जी का बेल एप्लीकेशन गया उसी दिन सुविकार हो गया और हाई कोट ने बेल एप्लीकेशन सुविकार नहीं कि क्योंकि हाई कोट जैललिता के कंट्रोल में है जैललिता सोनिया गांधी के कंट्रोल में सोनिया गांधी चर्च की कंट्रोल में और आप याद रखी इस बात को कमी भूली बड़ अभी फोड़े दिन पहले पोप मर गया पोप जान पॉल हमारे देश में तीन दिन का राष्णी अवकाश हो गया हो जो मर गया कि ठीक है तो क्या करें उसका हमसे क्या लेना देना वेटिगन सिटी तीन दिन का करें 30 दिन वहां बदाध धरम गुरु मर गया है principle पोप मर गया तो तीन दिन कर आहां और भारत का लोग है तो कई भी दिन का पादी दिया आधार क्या है आधार यह है कि मदर टेरेसा ने एक बार किसी महिला के शरीर पर हाथ रखा और उस महिला का गरभाशे का कैंसर ठीक हो गया मदर टेरेसा में चमतकारिक शक्ति है इसलिए वो संथ होने के लाहिक है ठीक है अभी यह साइंटिफिक है यह साइंटिफिक है कि उन्होंने किसी के कंदे पर हाथ रखा और उसका गरभाशे का कैंसर ठीक हो गया इसलिए मदर टेरेसा संत होने के लायक है यह 100% सुपर स्टीशन अंद विश्वास है लेकिन भारत सरकार ने इसके खिलाफ कुछ नही क्योंकि वह अंद विश्वास पहला रहे हैं कानून ऐसे बनाए जा रहे हैं आपके देश में कोई क्रिशियन करें तो साइंटिफिक है हिंदू करें वही काम को तो अंद साइंटिफिक हो गया और महाराश्री में एक संस्था बनाई गई हैं अंद श्र्था गिर्मूलन समीति यही कुछ भी करें उसको दिखाईग नू देता हिंदू कुछ भी करें उसके पीचे इतवाद्छा नहीं ऑं मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो उसमें पाम करते हैं मेरा उनका यही जवड़ा रहता है कि तुमको अंदर शर्दा हिंदूओं में दिखाई देती है इसायों में नहीं दिखाई देती मदर टेरेसा से ज़्यादा अंद्विश्वासी कोन होगा जो किसी के हाथ रखे करने दो और कैंसर ठीक कर दे अगर ऐसा होने लगे तो मदर टेरेसा ने पोप जोन पॉल पे हाथ क्यों नहीं रख़ा उनको तो पार्किंसन डिसीज़ था बीच साल से पॉप जोन पॉल को तो पार्किंसन था ना बीस साल से मदर डिरेजा ने क्यों नहीं हाथ रख दिया पॉप जोन पॉल क्यों नहीं ठीक हो गए अभी थोड़े दिन पहले एक बैनी हिंद नाम का हिंदुस्तान में इसाई पाद्रिया बैनी हिंद उसका बैनलोर में बहुत बड़ा फंक्शन वोगए तो उस फंक्शन में वह तमाशा क्या करता है आपको इसाई गुनने का है वह संग परिवर उसमें जाहिए सवाह में जा भाशन किया तो मेरे शरीप के सारे के सारे फून में कॉलेस्ट्रॉल कंटेंट खतम हो गया इसका भाशन सुनके तो मुझे हरटटेक आना बंद हो गया यह नहीं तमाशा करता है फिर 20 लोग यह सुना देते हैं सब लोग करते हाँ हाँ बहुत अच्छा है तो आप भी ऐसा करो तो आप सब इसाई हो जाओ हां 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 हो जाएंगे गले में चर्च डाल देते हैं अईसे यह सब तमाशा होता है बहुत सारे संगटनों ने सरकार को पूछा कि यह अगर बहुत कर रहा है तो यह सांप्रदाइकता नहीं है कि इस धर्म निर्पेग्षता है अगर कोई पया यह सब करता है तो धर्म निर्पेऺष है कोई हिंदू संगट करे तो सांप्रदाइक है क्लं सक अबढ़कोresharak में तो हमने कहा कि देखो बैने हिन नहीं सब तमाशा किया उसमें पैसे एक ट्थे किया किसी ने सब्सक्राइब कि यह सब्सक्राइब करेगा अपनी नाम से इंदुस्तान में कोई धन्दा भी करेगा तो वैट नहीं कि इस तरह के कानों में इस देशनों बढ़ रहे हैं और हम खामोशी के साथ अगर इनको सहन कर रहे हैं तो यह हमारी कमजोरी है और हमारी आने वाली प्योड़ी के लिए बहुत बढ़ा फित्राइब आज अगर हम खड़े होकर इसका विरोध नहीं करेंगे तो कल कुछ बचेगा नहीं इस देशनों जिसको आप बचाना चाहें अगर धर्म गया संस्कृती जाएगी सपेता चाहें और यह वैल्यू एडिट टेक्स का आक्रमा धर्म के उपर है अर्थ के उपर नहीं है मैं आ बड़ा और ज्यादा होनेगा परेशानी सबसे बड़ी है कि ग्रॉस इंकम भी टैक्सेबूद हो गई अब नेट इंकम भी टैक्सेबूद हो गई कि सबसे बड़ा खतरनाग बिंदू यह है कि इसका माणी है टोटाल इंकम सरकार की नजर में है आप कुछ छोड़ नहीं सकते चुपा नहीं सकते बचाने ही सकते बाने डोनेशन के लिए आपके पास पैसे नहीं बचेए अब लगातार पार कम होगे तो धर्म का अखाम कम होता जाएगा मंदर बने कम होगे मट बनने करने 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 के तो इसलिए आपको इसका विरोध करना बहुत आश्यूद और आपको मैं विश्वास दिलाता हूं कि कभी भी आप यह मत्सोचिये हमारे विरोध करने से क्या होगा मैंने आपको छोटा उधारण दिया छे महीं में पहले हमने उत्तर प्रदेश में छोटा सा शुरू किया था आज उसका परिणामे के वैट नहीं और उत्तर प्रदेश हमएं है कोई भी सौन आपको फोगट में नहीं देखे जब आपका टेक्स कलेक्टकट में कुछ नहीं करता हम कैसे आपको फुकट में टैक्सिस कट्ठा कर तेखे हमको इसका सर्विस चार्गज चाहिए नहीं तो वैच और आप एक ये बात कहना शुरू कर दो कि टैक्स नहीं बरेंगे तुमको जो करना है करो एक साल के लिए जेल बेजो कि चम कित्मी जेल है तुमारे पास हिंदुस्तान की सब भरी पड़ी है जगे नहीं है पाउं रखने है जो साड़े चार करोड़ के अपाने मारा जी रिटेलर चार सब्सक्राइब नहीं है किसी आर्मी में बचेगा नहीं विरोध करने का मन में संकल्प रखें कि आप विरोध करेंगे तो परिणाम निकलेगा ऐसा नहीं है कि नहीं निकलेगा हो सकता है सो प्रतिशत नहीं निकले पचास प्रतिशत निकले क्या निकल सकता है आप खड़े हो जाई है विरोध करना शुर्प करिए हमको यह वैट मंजूर नहीं सरकार कहलेगी अच्छा बताओ क्या मंजूर है आपको तो सबसे पहली शर्प सारे इंडारेट टैक्सिस खतम करो एक इंटरनेशनल और्गनाइजेशन को भी वैट के लाओ तो आप देखो फिर देखो कैसी मिर्ची खड़ी हो मिर्ची इतनी तेज लगेगी पूरा चर्च और्गनाइजेशन और यह जो इस्लामिक मूव्मेट वाले न यह सब खड़े हो जाएंगे आप तो एक सुलगादो न चिंदरी आप यह बोलो इंटरनेशनल और्गनाइज कि बैट पिलाओ हाँ चो पॉलिटीकल और्गनाइजेशन जैसे अमेरिकन एमबसी है फ्रेंच एवो टेक्स प्री करना एं ठीक है क्योंकि हमारी एंबसी उनके आहां टेक्स प्री है तो ठीक है इनको छोड़ो यह तो पुलिटीकल और्गनाइजेशन बाकि अधिकारियों के अधिकार खतम करो ड्यूटी फिक्स करो और भारत में अधिकारियों को तंखा देना बंद करो सरकारी खजाने से पैसे उटाना बंद करो कमिशन फिक्स करो उनका ऐसी ऐसी आप डिमांड रखना शुरू करिए या तो सरकार इसको माने नहीं तो अटा है दोनों में से कुछ को देखिए दिल्ली के व्यापरियों ने लड़ाई शुरू किया साथ दिन दिन बंद कर दिया है भारत पहली बार हुआ तो अगर दिल्ली वाले कड़र रहे हैं यूपी वाले कड़र तो महाराश्च में अगर यह आया है तो व्यक्तिगत डूसरा सामुनि अगर महाराश्ट्र के मुक्हेंंं को कारण क्या है वो बता दें नमबर एक नमबर दो नमबर तीन ये कारण से मंजूर नहीं करतें और अगर आप ये बदलोगे नहीं तो आपका वही हाल होगा जो ओम प्रकाश चौटाला का हुआ कि प्रकाश चौटाला में किसी की नहीं सुनी परिणाम है कि आज वो सड़कपर है एक जमाने में उसके पास दो तिहाई पहुमत होता था आज 5-6 सीट भी नहीं आई है जो आल चंद्रवाभू नाइडू का हुआ जो एसम कृष्णा का हुआ वह आपका होगा और हर मंत्री यह कुरशी हटे उसी से दरता है आपने को उसी में किया तो यह शर्थ है इस आधाय पर मैट करो नहीं तो हम नहीं मानते और हम सिविल ना फर्मानी करेंगे जो गांडी जी आमको बता के गए में गांडी जी कहते थे कि गलत कानून को स्वीकार करना सबसे बड़ी हिंसा है क्योंकि वो आपको ही नहीं आने वाले प्यूडियों को खितम कर देता है और गांदी जी कहते थे गलत कानून के खिलाफ सिब्ल नाफर्मानी करना सबसे बड़ी अहिंसा है कि सिब्ल नाफर्मानी नहीं देंगे टक्स जेल में डालने डालों जिस दिन हिंदुस्तान में दस बीस लाख व्यापारियों में यह हिम्मत आई जैसे यूपी में जेल भर वांदोलंग शुरू किया वारा थे दो यह दिन चला तीसरे दिन सरकार ने सरंडर कर दिया बैट न करें एक सामुहिक करें सामुहिक क्या करें मालीजे आपका कोई व्यापारिक संगठन है और द्योगिक संगठन है उसकी तरफ से मेमोरेंडम भेज़ें और उस मेमोरेंडम में 20-25 पॉइंट दें उसकी एक कॉपी मैंने परिश्वाही को बेजी है कि भारत में जो वैट इस परिजना शुरू करें बहुत असरों और तीसरा जागरूकता पैदा करें लोगों में आपने मुझे सुना आप किसी को सुनाएं वो किसी को सुनाएं दीर दीके यह बढ़ती चली जाए जितने जादा लोगों को महिती होगी वैट के बारे में उतना ही ब्योद होगा और संगठनों को महिती पहले दें जितने भी साधुसरत इस समय पुंबई में विराज रहे हैं या जिनका चौमासा यहां होने की शक्किता है उन सब के पास तो यह महिती पहुचा है कि अभी धर्म पर सबसे बड़ा हमला यह होने जा आप इसका विरोट करें और इस अंगले क विल्क करीसर करें नॉन प्राफिटेबल हो कि सीविए अब तरक और तर सकती है उसमें कभी भी कर से और यह कानौन के आधार पर करते माहराजी मंदिर सरकार आपने हाथ में लेने शुरू करतें कर आधें बहुत बढ़ा मंदिर है उड़ूबी का को सरकार के आप में चला कि उसके लिए आपी बहुत बड़ा लड़ाई शुरू हो यह करना तो दीरे-दीरे सम मंदिरों को सरकार अपने हाथ में लेना चाहिए आपको मालू में हमारे देश का सबसे पहला मंदिर गया इसी कानून के आधार पर वैश्वनों देवी सबस्कार के आपके दूसरा मंदिर इसी कानून के आधार पर गया यह जो आंद्र प्रुदेश पाहिए दिरुपती बाला जी सबसक्राइब और इतनी हराम को सरकार माराजी मंदिर के देवद्रब्र में आया हुआ पैसा सरकार खारी और उससे करमचारियों को पकार बांटी जा रही है अभी आंद्रा के लोग कहते हैं कि जिस चंद्रबाबु नाइट्व ने ये का किया उसको श्राप दिया तिरुपती बाला जी ने इसलिए हार गया है लेकिन आगे की सरकार भी सभाद नहीं रही है वो भी कह रही है यहीं चलाई तो यह कानून सब बनाके एक त है यही कोश़िष और सरकार में कौन हैं कभजा किरने यह माहा हराम्पुर इस दिलयुके बकुद्य करते兩個 इस Connelly नौन है नतीर मंदरों के बनाना आए हैं उहाराम्पूर और वो मंदिर का त्यक्षिया, तो मंदिर में लोगों ने जाना बन कर लिया, दीरे-दीरे ये तुर्गती सबी मंदिरों की हो, इसलिए सबी साधू संतों को महलतों को ज़ादा से जाधा ये मह juicy करने की बताने की जरूरत है और वो अपने व्याख्यानों में लोगों को ये कहना शुरूर करें लोगों में जाकूरती पैदा हो थोड़े दिन में बहुत बड़ा अभ्यान बने और वो अभ्यान पूरे देश में कामियाभी के साथ चले और सफलता मिले ऐसी कोश्क शाप करिए आप पहले हे से हार के मत बैठ जाए कुछ होगा नहीं हमारी अकेले से क्या होगा मैं तो आपको एक़ चोटा उदारं बार बार दे रहा हूं हुआ शंधान कमजोर हो इस से वन फ़र tema नीपरताा आध्मी कभाने जाता इससे फरक नीपरता आप की बात कितनी ताकरवर हैं, कितनी संतिक के नस्तीग हैं और कितने निस्वार्थ भाव से आप कह रहे हैं, उसका असर होता है। पुट्तर्देश के व्यापारी तो यह तो यह तो यह तो भावना होती है यह देश को इकठा करेंगे इसमें चोटी सी मदद कर सकता हूं यह जो विश्र मैंने आपको दिखाया इस विश्र पर तीन सीडी बनाई है दुर्भागिसे में पिछली बार आया तो नहीं ला पाया था आपकी बार लाया वो तीनों सीडी बाहर है गेट पर आप जाएं तो ले जाएं एक सीडी अलग से हैं और दो सीडी एक साथ में ऐसे क कोई कौपीराइट ने सबक्भी करने कराइट है है कि कौणकि हम कौपिराइट के सकत खिलाब मैं मांता हूं कि ग्यान पर किसी का अधिकार नहीं हो मैंने कहीं से ग्यान लिया आपको दिया अवाव आपका करतब रहें आप किसी और कोदेb भारत में परंपरा यही है जितने धर्वशास्त्र रहें जितने भी पुराणे शास्त्र रहें किसी पर किसी का कोई कॉपी राइट तो आप सीडी ले लीजे कॉपी राइट रहें उसकी कॉपी करिए ज्यादा से ज्यादा हजार दो हजार पांच हजार दस हजार और जितना तेजी से डिस्रिब्यूट करें खाली मुंबई में ही करा दीजिया मुंबई में इतनी ताकत है कि देश हिर्क आएगा एक कोटी 40 लाख लोग रहते हैं और उसमें से व्यापारी वर्ग ही इकठा हो जाए तो वो 35-40 लाख के आसपास है यह 35-40 लाख व्यापारी वर्ग मुंबई का इकठा हो गया तो यह पूरे देश को हिला देगा क्योंकि जास्ति टेक्स देने वाला शहर भी मुंबई है तो सरकार को मुंबई के पास आना पड़ेगा और सुना पड़ेगा मुंबई एक बार यहां जर्जागरती हो बहुत बड़ा काम हो सकता है और मुंबई के बाहर जो लोग रहते हैं गुजरात में उनको कहिए तुमारे यह पर जहरा नहीं है तो शान्त मत बैठो उजरात वाले यह सोच के हमारे यह तो रहने कभी भी आ सकता है राजिस्थान वालों को कभी भी आ सकता है तुम तयारी रखो यह नहीं आग लगने के बाद कुआ खो दो पहले से पानी की तई तरह का अगर प्रचार आप थोड़ा 60-70 पन्ने की वो आप ले जाईए, सीधी आप ले जाईए, पुस्तक का गुजराती कर लीजे, मराठी कर लीजे, लगे तो उसका कोई दूसरी भाशन में भी भाशन कर लीजे, उसको बांटिये, सीधी सुनाईए, दूसरों को कहिए कि वो किसी को सुनाई, ऐसे करकर के थोड से बात करो, बार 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 आप जाओगे, तो सरकार की उपर इतना दवाव आएगा, वो दवाव पच्पूर करेगा, और महराश्य की सरकार तो वैसे भी बैसाकी पर चल रही है, इंडिपेंडेंट तो हैं तो वैसे ही कमजोर है, कमजोर सरकारों को सरेंडर कराना बहुत होता है बनिस्वत की एक सिंगल पार्टी गवर्मेंट को सिरेंडर करने के तो इस तरह की कोशिश और प्रयास आप करें और महाराज जी का सब्ता हमें सहयों मिले आशीवाद मिलें तो यह लड़ाई में जरूर विजह मिल सकती है और इस देश के टैक्स स्क्रॉप्चर को पुरखे क्या कर रहे ते सो रहे ते इसलिए वह घुस गई अगर जागरूत होते तो उसी समय मारके बगा देते हैं तो एक गलती जो हो गई है वह बार बार मैं करें यही हमारे जागरू कोने की पहचान है इसी अफिक्षा के साथ मैं व्याख्यान सवावत करता हूं और आ उसको ध्यान पर रखें शड़यंत रहे हिंदुस्तान को हिसाई बनाना है तार्गेट वो है उसके लिए तरह तरह के इंतजाम किये जा रहे हैं उसके लिए वैट आया है उसके लिए सब हो रहा है इसको न भूले क्योंकि इसी उद्श से पूरे दुनिया में 500 साल चर्च म से काम किया है और अगले 500 साल इंटे कांध करने का अरादिक की लगिए ट्रफिशना कि हिये पहली सहस्तिम JAMES भारत आ चार्च और एशिया में भारत आता है तो टार्गेट उनका यह है और यह दुर्भा के है कि इस समय हमारी सरकार भी उनकी सरकार जैसी है इस देश जो पूरी तरह से कृष्ण लौगी से संचालित है तो ऐसे समय में थोड़ा सावदान रहना है विजिनी रहना है सो नहीं जाना है आरा को कहेगा वो किसी एक को कहेगा मैंने में पूरी बंबई में आप की तरह से यह बात फैल जाएगा और मुंबई में फैली तो महाराश्य में देर नहीं लगेगी और मुंबई खड़ी हो गई तो महाराश्य खड़ा होगा पैसे है झाल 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 झाल